Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका Mayank और आज ला रहा हूं मैं आपके लिए भारतीय अर्थव्यवस्था, जो कि Ramesh Singh जी के द्वारा लिखी हुई पुस्तक है। आज हमारा इसी क्रम में यहाँ पर अध्याय इक्कीसवां है। देखिए, ये आज आपका इस किताब का जो है अंतिम अध्याय है। यहाँ पर हम ज्वलंत सामाजिक आर्थिक मुद्दे हैं, इनके बारे में डिस्कस करेंगे, इन पर चर्चा करेंगे। तो आज इसका जो है हम वीडियो का Part 1 कवर करेंगे यहाँ पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, देखते हैं हमें क्या क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। देखिए, इस चैप्टर की खास बात यह है कि यहाँ पर जितनी भी अवधारणाएं आपके सामने लाई जा रही हैं, तो उन सब में मोस्टली जो अवधारणाएं हैं उनके बारे में आप डिटेल में पहले ही पढ़ चुके हैं। चैप्टर को मैं कंप्लीट इसलिए करवा रहा हूँ, अगर मैं इसे स्किप कर देता, यानी वैसे तो ये आप लोगों के लिए पढ़ने के लिए छोड़ा गया था चैप्टर, लेकिन फिर भी मैं कंप्लीट इसलिए करवा रहा हूँ, अगर मैं इसे छोड़ देता तो आप में से तमाम लोग कमेंट करके पूछते कि सर ये पूरा क्यों नहीं करवाया, कब पूरा करवाएंगे, तो इसलिए मैं यहाँ पर इसे कंप्लीट करवा दे रहा हूँ। यहाँ पर इसमें से जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो आपके टॉपिक थे वो मैं यहाँ पर कवर कर रहा हूँ। ये सारे जो टॉपिक हैं ये मेंस के लिए इंपॉर्टेंट हैं, यानी इनमें इनमें से आपको प्रीलिम्स के लिए कुछ भी नहीं मिलेगा, क्योंकि टोटल लैंग्वेज है इसमें, बस लैंग्वेज को समझना है, जानना है हमें, और सब सिंपल लैंग्वेज है यहाँ पर, यानी कोई बहुत टिपिकल लैंग्वेज नहीं है, बहुत ज़्यादा यहाँ पर फैक्ट भी नहीं है, केवल सिंपल भाषा में उस चीज़ को यहाँ पर पुनरावृत्ति की गई है, यानी दोहराया गया है यहाँ पर। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पर आपकी जो हेडिंग है यहाँ पर, एक नए आर्थिक मॉडल की तलाश, exploring a new economic model. जैसा कि हम जानते हैं, थोड़ा सा इतिहास में हम जाएं तो 1750 में आपकी औद्योगिक क्रांति स्टार्ट हुई है ब्रिटेन से, और औद्योगिक क्रांति की जो नींव पड़ी थी, यानी बुनियाद पड़ी थी, वो खास करके संसाधनों के पर थी, यानी जो भी आपके प्राकृतिक संसाधन हैं उन्हीं के आधार पर आपकी जो औद्योगिक नीति है वो आगे बढ़ी है। चाहे आपके, जैसे आपने देखा होगा जो औद्योगिक नीति की स्टार्टिंग हुई थी, जैसे कोयला सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था उस समय, और जो भी संसाधन है जैसे रेलवे लाइन का विकास करना था, जो रेलवे के स्लीपर वगैरह होते हैं उनको बनाने के लिए लकड़ियों की आवश्यकता पड़ती थी, बहुत सारे संसाधन जो थे उन्होंने प्रकृति से ही प्राप्त किए। यानी हम कह सकते हैं जैसे ही औद्योगिक क्रांति स्टार्ट हुई है, प्रकृति का दोहन करना यहाँ पर लगातार मानव ने स्टार्ट कर दिया है। जैसे जैसे देशों का विकास आगे होता गया है, सभी देशों ने अपने देश की जो बुनियाद कह सकते हैं, नवीनतम जो बुनियाद रखी है, वो प्राकृतिक संसाधनों के दम पर ही रखी है। हमारे यहाँ भी, हमारे यहाँ जो कॉलोनियल पीरियड रहा है, यानी कि औपनिवेशिक काल रहा है, औपनिवेशिक काल के दौरान भी हम ये देखते हैं हमारे देश से भी बहुमूल्य संसाधनों को जो है अंग्रेज यहाँ से लूट कर ले गए हैं और उन्होंने उससे जो है अपने ब्रिटेन का निर्माण किया है। ये बात हम सब लोग पढ़ चुके हैं इतिहास में, देख भी चुके हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या था कि ये आपका औद्योगिक क्रांति वाला मॉडल जो संसाधनों पर डिपेंड करता था, खनिज संसाधनों पर, प्राकृतिक संसाधनों पर डिपेंड करता था, 300 सालों बाद लगभग यहाँ पे, यानी 1950 के लगभग, 300 नहीं सॉरी 200 सालों बाद लगभग यहाँ पर क्या था, 200 सालों बाद इस मॉडल के ऊपर जो है कई सारे जो है कह सकते हैं हम पर्यावरणविद, कई सारे जो है सामाजिक कार्यकर्ता, इन्होंने इस मॉडल के ऊपर जो है उंगली उठाना स्टार्ट कर दिया, प्रश्न चिन्ह लगाना स्टार्ट कर दिया कि क्या वास्तव में ये जो मॉडल है ये आने वाले समय में कह सकते हैं हमें बचाए रखेगा या हमारी पृथ्वी को बचाए रखेगा। नहीं, यहाँ पर अब ये विचार मानव से ज़्यादा पृथ्वी को बचाने का विचार निकल कर आया है, क्योंकि इस तरह के मॉडल में कहीं ना कहीं हम प्रकृति का लगातार दोहन करते जा रहे थे और प्रकृति का दोहन होने पर हम ये भी पा रहे थे कि उसका कहीं ना कहीं प्रतिकूल प्रभाव मानवीय जीवन पर भी हमें देखने को मिल रहा था।
तब फिर आकर यहाँ पर एक नए आर्थिक मॉडल की डिमांड की जाने लगी है कि वास्तव में ये जो संसाधनों पर डिपेंड मॉडल है इसकी जगह कुछ नया मॉडल अपनाया जाए। तो यहाँ पर वही है वैकल्पिक आर्थिक मॉडल, अल्टरनेटिव इकोनॉमिक मॉडल। तो विश्व द्वारा अनुसरण किए जाने वाले वर्तमान आर्थिक मॉडल की संधारणीयता पर प्रश्न लगाते हुए विशेषज्ञों द्वारा कई विकल्प वैकल्पिक आर्थिक मॉडल सुझाए गए। उस समय देखिए जब ये विचार निकल कर आया था कि क्या वास्तव में जो संसाधनों पर डिपेंड हमारी औद्योगिक विकास है इसके इसके भी मतलब कह सकते हैं अल्टरनेट में कोई मॉडल बन सकता है, इसके अल्टरनेट में हम कोई और प्रक्रिया अपना सकते हैं। तो उस समय तमाम विशेषज्ञों ने 1950-60 के दशक में तमाम विशेषज्ञों ने अपनी अपनी राय रखी, अपने अपने समाधान बताए, लेकिन कोई भी राय कोई भी समाधान जो है पूरी तरह से अमल में नहीं लाए गए, यानी अपनाए नहीं जा सके। तो पिछली सदी के 60 के दशक से ही सुझाए गए ऐसे मॉडलों में से कुछ पर विश्व में आंशिक अमल भी किया गया, लेकिन इनमें ज़्यादातर शैक्षणिक महत्व के ही बने रहे, यानी कि केवल किताबों तक ही सीमित रहे कि किताबों में ही उनकी अच्छाई और बुराई बताई गई कि हाँ भाई ये बहुत बढ़िया है, ये मॉडल अपना लेना चाहिए, उन्हें जो रियल में इंप्लीमेंट नहीं किया गया। और वास्तविकता ये भी है, वह आज के दौर में भी कोई भी आप देख रहे होंगे जितने विकसित देश हैं, बड़े बड़े देश हैं, अगर वो अपनी पे आ जाते हैं तो किसी भी मॉडल को नहीं मानते हैं। जैसे अमेरिका का ही ले लो, अमेरिका ने सबसे ज़्यादा न्यूक्लियर टेस्ट किए, सबसे ज़्यादा न्यूक्लियर परीक्षण किए, सबसे ज़्यादा जो प्रकृति को दोहन अमेरिका ने किया, सबसे ज़्यादा पर्यावरण का नुकसान भी अमेरिका ने किया, लेकिन अमेरिका कुछ किसी की मानने को तैयार ही नहीं होता है। तो ये भी एक फैक्ट की बात है कि यहाँ चाहे हम कितनी भी बातें कर लें, लेकिन डिपेंड ये करता है उन देशों पर, उन अर्थव्यवस्थाओं पर, वो इस चीज़ को कैसे महसूस करें, वो इस चीज़ को कैसे इंप्लीमेंट करवाएं अपने देश में। तो ये अड़ियल रवैया अगर जिन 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 देशों का रहता है, जहाँ जहाँ पर देश अड़ जाते हैं कि नहीं हम नहीं मानेंगे, ऐसा तो कुछ होता ही नहीं, जैसे कि ट्रंप करते थे, ट्रंप का रवैया अड़ियल टाइप था कि उन्हें नहीं हम हम जलवायु जैसी चीज़ों पर विश्वास नहीं रखते हैं, तो निकल आए थे बाहर। तो ये जो चीज़ें होती हैं कहीं ना कहीं ये जो है इस चीज़ में बाधा क्रिएट करती हैं। तो यहाँ पर वही सब चीज़ें बताई गई हैं। लेकिन यहाँ पर धीरे धीरे करके जो प्रगति है या फिर ये नए वैकल्पिक मॉडल का जो विचार है वो सभी अर्थव्यवस्थाएं महसूस भी कर रही हैं। वो ये मान रही हैं कि वास्तव में अभी जो विकास के या औद्योगिकरण के जिस मॉडल को हम अपनाकर आगे बढ़ रहे हैं इसके दम पर हम लंबे समय तक नहीं टिक सकते हैं, क्योंकि आने वाले समय में हमें तमाम प्राकृतिक समस्याओं का सामना करना पड़ेगा और उस समय हमारा ये मॉडल विफल हो जाएगा। तो बेटर यही है कि पहले से हम प्रिपेयर हो जाएं। तो हाल के वर्षों में चक्रीय अर्थव्यवस्था को विश्व में लोकप्रिय होते देखा जा रहा है। चक्रीय का मतलब है साइक्लिक इकोनॉमी, और यह अर्थव्यवस्था मूलतः स्थिर अवस्था यानी स्टीडी स्टेट पर आधारित है। स्थिर अवस्था का विचार का मतलब क्या है कि जो संसाधन हमारे हैं वो यहीं के यहीं बने रहे, यानी कि ये जो चक्रीय अवस्था है ये थ्री आर कॉन्सेप्ट पे डिपेंड करती है। थ्री आर का मतलब क्या है, यानी कि यहाँ पर रीयूज यानी रिड्यूस, रिड्यूस का मतलब होता है कम यूज करना, किसी संसाधन का हमें कम यूज करना है। रिड्यूस, रीयूज, रीयूज का मतलब क्या, पुनः उसका उपयोग करना। रिसाइकल का मतलब क्या होता है कि मान लो फिर भी बचे जाए उसका अपशिष्ट, तो अपशिष्ट को हम फिर से उसे शोधित करके फिर से उसका उपयोग कर पाएँ। तो ये थ्री आर मॉडल पर यहाँ पर ये काम करता है, रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकल मॉडल पर ये काम करता है।
तो अब ज़्यादातर अर्थव्यवस्थाएं जो हैं इसी मॉडल को अपनाने के फेवर में है। उनका मानना यह है कि अगर हमें पृथ्वी को बचाना है और अपने भविष्य को बचाना है तो थ्री आर वाला कॉन्सेप्ट, यानी चक्रीय अर्थव्यवस्था वाला कॉन्सेप्ट जो है इसको ही अपनाना होगा, वरना हमारे पृथ्वी पर मौजूद जो खनिज संसाधन है वो लंबे समय तक टिके नहीं रहेंगे, बल्कि वो खत्म हो जाएंगे, क्योंकि उनकी पुनर्भरण की दर जो है वो लाखों सालों में तैयार होते हैं, तो एक दो साल में तैयार थोड़ी ना होते हैं। तो बेटर ये है कि हमें थ्री आर वाला चक्रीय अर्थव्यवस्था वाला मॉडल अपनाना चाहिए। तो स्थिर अवस्था अर्थव्यवस्था, इसके बारे में हम विचार करते हैं। देखिए, तो ये स्थिर अवस्था अर्थव्यवस्था का जो विचार था ये वास्तव में ये पारिस्थितिकी अर्थशास्त्र से निकला हुआ विचार है, यानी कि अर्थव्यवस्था में पारिस्थितिकी के महत्व को भी यहाँ पर स्वीकारा जाने लगा है। तो यहाँ पर कुछ और भी ऐसे वैज्ञानिक या कह सकते हैं हम पर्यावरणविद हुए हैं जिन्होंने यहाँ पर अपनी राय दी है। तो पिछली सदी के साठ के दशक में केनेथ बाउल्डिंग हुए हैं, इन्होंने विश्व को आर्थिक वृद्धि एवं विकास को प्रोत्साहित करने के लिए पारिस्थितिकी आर्थिक मॉडल को अपनाने की सलाह दी थी। यानी कि इन्होंने उस समय क्या था, ये केनेथ बाउल्डिंग ने क्या किया, इन्होंने कहा है कि ऐसा आर्थिक मॉडल अपनाइए जो कि हमारे पारिस्थितिकी के फेवर में हो, पारिस्थितिकी का विनाश ना करे बल्कि पारिस्थितिकी के साथ मिलकर चले। तो ये केनेथ बाउल्डिंग का विचार था। तो इन्होंने अपने सर्वाधिक प्रभावशाली निबंध economics of the spaceship earth में बाउल्डिंग द्वारा चरवाहे यानी काउबॉय और अंतरिक्ष मानव नामक दो अर्थव्यवस्थाओं का विश्लेषण किया गया। चरवाही का मतलब जानते ही होंगे, काउबॉय, यानी आपने मूवी वगैरह में देखे होंगे जो अमेरिका वगैरह में पाए जाते हैं, हैट पहनते हैं, घोड़ों पे घूमते रहते हैं, रस्सी हाथ में घुमाते रहते हैं, यानी का, काफ़ी संख्या में जो आपकी गाय भैंस होती है उनको चराने का काम ये करते हैं, तो काउबॉय बोलते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने दो कॉन्सेप्ट अपनाए, काउबॉय वाला और एक अंतरिक्ष मानव मानव वाला कॉन्सेप्ट, एग्जाम्पल लेकर यहाँ पे समझाया कि इन दोनों का क्या क्या मतलब है और उसको जो है रियल लाइफ से जोड़ने का प्रयास किया। तो चरवाहे की अर्थव्यवस्था का मतलब क्या है? चरवाहे की अर्थव्यवस्था जो है वो असीमित संसाधनों, चाहे अंतरिक्ष के हों या भूमि के हों, की संकल्पना पर आधारित है। इसमें एक जगह से एक जगह के संसाधनों के समाप्त हो जाने पर इसकी तलाश दूसरी जगह की जा सकती है। देखिए, आपने देखा होगा जो जो भी गाय भैंस चराने वाले लोग होते हैं वो क्या करते हैं, मान लीजिए एक खेत में घास है और वहाँ पर अभी आपके उसके पशु चर रहे हैं, कुछ समय बाद उस खेत की घास खत्म हो जाती है, फिर वो क्या करता है, वो नई जगह पे स्विच कर जाता है, किसी नई जगह पे पहुंच जाता है, किसी नए घास के मैदान की तलाश करने लगता है। तो वही यहाँ पर बताया गया है, यानी चरवाहे वाली अर्थव्यवस्था में यही होता है कि लोग जब तक संसाधन मिल रहे हैं तब तक उनका दोहन करते रहते हैं और जब नहीं मिलते हैं तो दूसरी जगह के लिए स्विच करते हैं। तो यहाँ पर इस तरह के फेवर में बाउल्डिंग बिल्कुल भी नहीं है। बाउल्डिंग ऐसी आर्थिक अवधारणा से बिल्कुल असहमत है और इनका मानना यही था कि हमारे पास सभी जीवों के उपयोग के लिए, के लिए मात्र एक ही पृथ्वी है, एक ही ग्रह है, तो हम तो ये बिल्कुल कर ही नहीं सकते हैं पृथ्वी के साथ कि पृथ्वी के सारे संसाधनों का दोहन कर लें और किसी अन्य ग्रह पर चले जाएं, ये बिल्कुल संभव ही नहीं है। तो ये विचार चरवाहे की अर्थव्यवस्था वाला विचार इन्होंने कहा पूरी तरह से आप इसे त्याग दीजिए, और जो लोग इस अर्थव्यवस्था को फॉलो कर रहे हैं उनको भी इन्होंने अलर्ट किया कि आपको भी ये विचार त्याग देना चाहिए।
अंतरिक्ष मानव अर्थव्यवस्था, देखिए अंतरिक्ष मानव अर्थव्यवस्था वास्तव में देखा जाए तो उस समय के निबंध के हिसाब से इन्होंने बहुत लंबा कह सकते हैं, बहुत विजनरी एक विचार था इनका, और विजनरी विचार देखते हुए इन्होंने ये कॉन्सेप्ट दिया। तो इसमें पृथ्वी को एक एकल अंतरिक्ष यान माना गया, यानी इन्होंने माना कि एक सिंगल अंतरिक्ष यान है, यानी पृथ्वी हमारी जो है, जो हमारी ब्रह्मांड में पृथ्वी जो मौजूद है, हमारा ग्रह मौजूद है, ये वास्तव में हम इस एक यान की तरह है। यानी जैसे आप किसी दूसरे ग्रह पर जाने के लिए किसी यान का इस्तेमाल करते हैं, तो वैसे ही इन्होंने कहा कि पृथ्वी वास्तव में हमारे लिए एक यान की तरह है, एक एकल अंतरिक्ष यान है, हमारे पास कोई विकल्प ही नहीं है। अगर मान लीजिए इसके संसाधन हमारे नष्ट हो जाएंगे तो हम भी नष्ट हो जाएंगे, क्योंकि हमारे पास कहीं और जाने का रास्ता ही नहीं है, एक एकल अंतरिक्ष यान है ये। तो जिसके संसाधन उपलब्ध कराने एवं प्रदूषण संधारण करने की एक सीमा है, इन्होंने साफ साफ कह दिया कि अगर वो सीमा अगर क्रॉस हो जाती है तो वास्तव में पृथ्वी को कह सकते हैं कि भारी विनाश झेलना पड़ेगा। तो ऐसी अर्थव्यवस्था में संसाधनों के उपयोग को महत्वीकृत करने की जगह उनके न्यूनीकरण और साथ ही कई अन्य बातों पर बल दिया गया। यानी कि यहाँ पर साफ साफ ये कह दिया गया कि हमें यहाँ पर निम्न उपभोग करना है, उपभोग्य उत्पादों का भंडारण नहीं करना है, और वैसे उत्पादों का उत्पादन जो जल्दी खराब या उपभोग लायक ना रहें, तो इन सबको हमें कहीं ना कहीं इनका कम से कम उपयोग करना है, कम से कम इनको जो है यूज में लेना है। तो ये बातें इन्होंने यहाँ पर कही हैं। अगर हमें पृथ्वी को बचाना है तो इन्होंने साफ साफ कह दिया कि वास्तव में हम एक एकल अंतरिक्ष यान में सवार हैं और यहाँ के संसाधनों का अगर हम दोहन इस प्रकार से करते हैं कि वास्तव में इस इन संसाधनों के दोहन से इस यान को नुकसान पहुंचता है, तो अगर इस यान को नुकसान पहुंचेगा तो वास्तव में मानव जो वजूद है, मानव की सभ्यता है, उसको भी यहाँ पर नुकसान पहुंचेगा। तो हमें कहीं ना कहीं इसको बचा के चलना है। तो ये अंतरिक्ष मानव वाला कॉन्सेप्ट इनका है। बाउल्डिंग के विचार जो होते हैं वो ऊष्मागतिकी, जिसे हम थर्मोडायनामिक्स कहते हैं। थर्मोडायनामिक्स का मतलब आप जानते होंगे ऊष्मा का प्रभाव जो होता है, यानी एक एक पिंड से दूसरे पिंड की ओर होता है, या फिर मुक्त रूप से भी ऊष्मा का प्रभाव आकाश में हो जाता है, तो उस ऊष्मागतिकी के सिद्धांत बोलते हैं। आपने पढ़े होंगे थर्मोडायनामिक्स के जो भी रूल हैं, पढ़े होंगे, इलेवंथ में पढ़े होंगे। तो ये बाउल्डिंग के विचार खास करके इसी के इनके सिद्धांतों पर आधारित हैं। इसमें पदार्थ, ऊर्जा और ज्ञान की बंद एवं खुली पद्धतियों का विश्लेषण किया गया, यानी खास करके पदार्थ है, पदार्थ की ऊर्जा कैसे करके पदार्थ का ह्रास होता है, परिवर्तन कैसे होता है उसकी ऊर्जा का, कितना हमें प्राप्त होता है, तो बहुत सारी चीज़ें इन्होंने यहाँ पर मैथ में कह सकते हैं साइंटिफिक रूप से यहाँ पर समझाने का प्रयास किया। इनके अनुसार इस पृथ्वी के समुदाय सभी जीव जो इस ग्रह की विरासत एवं इसके भविष्य के साझेदार हैं और इन्हें इस अनोखे एवं जटिल अंतरिक्ष यान में सामंजस्य के साथ रहना नितांत आवश्यक है। यानी कहने का मतलब क्या है, इनका कहने का मतलब ये था कि जो भी यहाँ पर इस पृथ्वी पर मौजूद जीव हैं वो या तो सामंजस्य के साथ रहें, यानी कि ये ना सोचें कि हम एक दूसरे पर अतिक्रमण करें। अगर अतिक्रमण करेंगे एक दूसरे पर तो यकीन मानिए कहीं ना कहीं वो अपने वजूद पर भी संकट क्रिएट कर लेंगे। तो अतिक्रमण नहीं करना है, बल्कि हमें सामंजस्य बिठाकर चलना है। यानी कि सामंजस्य का मतलब क्या है, जो नेचर है वो नेचर भी बनी रहे, मानव का वजूद भी बना रहे, पशु पक्षी हैं वो भी बने रहे आपके, जो संसाधन है वो भी हमारे पास बने रहे, खनिज संसाधन हो या फिर जो भी आपके भौतिक संसाधन हमारे पास मौजूद हैं वो भी हमारे यहाँ बने रहे। तो इस तरह के विचार को इन्होंने कहा है कि ये ना हो कि अब हम अंध, जो अंधाधुंध हमारी अंधानुकरण की दौड़ है, यानी आधुनिकी की जो अंधानुकरण दौड़ है उसमें आगे बढ़ते हुए हम ऐसा ना करें कि अपने यहाँ के सारे जो प्राकृतिक संसाधन हैं उनको खत्म ही कर दें, ये हमें बिल्कुल नहीं करना है। तो ये बात यहाँ पर इन्होंने बाउल्डिंग ने कही है।
यहाँ पर इस चीज़ के ऊपर कुछ और भी विचार बाद में प्रकाशित हुए हैं, कुछ और भी चीज़ें यहाँ पर अनुमान लगाए गए हैं। खास करके जब से पर्यावरणविद आपके सक्रिय हुए हैं तो इन्होंने पर्यावरण में जो भी मौजूद आपके संसाधन हैं उनका मूल्यांकन करना स्टार्ट कर दिया है कि वास्तव में जो पर्यावरण हमें, प्रकृति हमें जो संसाधन प्रोवाइड करवा रही है, अगर उनका आर्थिक अर्थव्यवस्था में मूल्य अंकित किया जाए या मूल्य का आकलन किया जाए तो कितना मूल्य निकल कर आ रहा है। तो इस संदर्भ में कुछ संस्थानों ने प्रयास भी किए हैं। तो वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे के एक महत्वपूर्ण शोध पत्र में अनुसंधानकर्ताओं द्वारा पृथ्वी की ऐसी पारिस्थितिकी सेवाओं की आपूर्ति का वार्षिक मूल्य 33 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर बताया गया, जो उस समय के वैश्विक जीडीपी से लगभग 1.8 गुना अधिक था। आप समझ सकते हैं कि उस समय का जो ग्लोबल जीडीपी था उससे भी 1.8 गुना अधिक था ये, जितने भी उस समय पृथ्वी पर मौजूद संसाधन थे। तो आप समझ सकते हैं कहीं ना कहीं हमारे लिए कहने का मतलब एक लाइन में कहा जाए तो पृथ्वी पर मौजूद जो हमारे खनिज संसाधन है वो बहुमूल्य संसाधन है। पृथ्वी के जितने भी प्राकृतिक संसाधन हैं वो बहुमूल्य संसाधन है, उनका हम मूल्य आकलित वास्तव में नहीं कर सकते हैं। अगर करना भी चाहें तो वास्तव में हम, हम ये पाते हैं कि उनके सामने हमारी अर्थव्यवस्थाएं बहुत छोटी पड़ जाती हैं। तो यहाँ पर बार बार विचार वही आ रहा है कि ऐसी अर्थव्यवस्था हम अपनाएं जो कि हमारे पारिस्थितिकी के हितैषी हो। तो पारिस्थितिकी अर्थशास्त्र के हमारी अर्थव्यवस्था के अनुसार की वृद्धि के लिए दो मार्ग हैं, यानी पारिस्थितिकी अर्थशास्त्र जो कहता है तो इसके अनुसार हमारी जो अर्थव्यवस्था है इसकी वृद्धि के लिए यहाँ पर दो मार्ग रखे गए हैं। पहला मार्ग यहाँ पर रखा गया है तकनीकी बदलाव का रखा गया है, दूसरा रखा गया है संसाधनों का गहन उपयोग। यानी कि यहाँ पर दो मार्ग बताए गए हैं। यानी कि जो हमारा पारिस्थितिकी अर्थशास्त्र है ये बार बार ये कह रहा है कि हम अपनी अर्थव्यवस्था की जो वृद्धि है वो दो तरह से कर सकते हैं, या तो अपना तकनीकी बदलाव कर लें, यानी इस तरह की तकनीकी अपनाएं जिससे कि हमारा पर्यावरण को नुकसान कम से कम पहुंचे, जैसे हमने देखा चक्रीय अर्थव्यवस्था अपनाकर रिड्यूस, रीयूज या रिसाइकिल करके, ठीक है, या फिर संसाधनों का गहन उपयोग करके, यानी जो भी संसाधन है या तो उनका गहनता के साथ उपयोग करें। तो इन्होंने ये कॉन्सेप्ट यहाँ बताया है। इन्होंने एक चीज़ और यहाँ पर रखी है, यानी जो पारिस्थितिकी अर्थशास्त्र वाले हैं इन्होंने यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट और दिया है। इन्होंने कहा है कि जो जीडीपी है तो जीडीपी को प्रगति और वृद्धि की जगह वृद्धि की एक सही माप नहीं माना जाता है। यानी वास्तव में जीडीपी में सब कुछ आकलित नहीं किया जाता है, जीडीपी में उन्हीं संसाधनों को आकलित किया जाता है जिनका मूल्य होता है। ना तो इसमें कितना हिनास हो रहा है, संसाधनों का हिनास कितना हो रहा है, बिना भुगतान किया गया श्रम कितना है, ये कुछ भी आकलित नहीं किया जाता है। तो इन्होंने कहा है कि जीडीपी किसी देश की आर्थिक वृद्धि को मापने का एक अच्छा साधन नहीं है, क्योंकि इससे हमें पूरा पूरा वहाँ पर संसाधनों के मूल्य का, बहुमूल्य संसाधनों के मूल्य का और जो हमारे यहाँ श्रम बल काम कर रहा है बिना भुगतान के, उसके मूल्य का हमें पता ही नहीं चल पाता है। इसकी जगह इस अर्थशास्त्र में अधिक समग्र प्रकृति सूचकांक, जिसे हम ग्रॉस प्रोग्रेस इंडिकेटर कहते हैं, यानी जीपीआई कहते हैं, जिसमें प्रदूषण, वनों की कटाई और कार दुर्घटनाओं इत्यादि को भी शामिल किया जाता है, इसकी जरूरत है। तो यहाँ पर जो पर्यावरण अर्थशास्त्र वाले समर्थक हैं, पारिस्थितिकी अर्थशास्त्र वाले समर्थक हैं, तो उन्होंने कहा है कि आप जीडीपी की जगह पारिस्थितिकी अर्थशास्त्र में आप लोग जीपीआई को यहाँ पर आप शामिल करें, यानी ग्रॉस प्रोग्रेस इंडिकेटर, जिसमें कि पर्यावरण के मानकों को भी शामिल किया जाता है, पर्यावरण से जुड़े हुए तथ्य हैं उन, उनको भी शामिल किया जाता है। इसके अलावा आपके नियर बाई जो भी विनाश हो रहा है, जो भी लोग कार्यबल काम कर रहा है, उन सभी को समाहित करके यहाँ पर इसका अध्ययन किया जाता है। तो ये ज़्यादा वाइड है और इससे हमें एक सटीक आंकड़े भी यहाँ पर मिलते दिखाई देते हैं।
तो ये बात यहाँ रखी गई। अब देखिए चक्रीय अर्थव्यवस्था वाला विचार हम देख लेते हैं, सर्कुलर इकोनॉमी वाला। सर्कुलर इकोनॉमी के बारे में शुरुआत में तो कई सारी परिभाषाएं अपने अपने स्तर से दी गई, लेकिन यहाँ पर कोई एक इसकी मानक परिभाषा नहीं बन सकी। हालांकि जो बाद में जो परिभाषाएं दी गई हैं उनके आधार पर एक एक आम सहमत जरूर बनी है। तो आम सहमत में हम यहाँ पर ये देखते हैं तो इसकी अधिकांश परिभाषाओं का मुख्य केंद्र क्या है, कच्चे मालों का उपयोग या व्यवस्था परिवर्तन। यानी कच्चे माल जो भी रॉ मटेरियल हम यूज करते हैं तो उनके उपयोग में जो उनकी व्यवस्था परिवर्तन है किस तरह से करना है उसके बारे में एक राय निकल कर आई है। तो यहाँ पर थ्री आर वाला कॉन्सेप्ट है, संसाधनों के उपयोग के मामले में इसके अंतर्गत थ्री आर दृष्टिकोण का अनुपालन किया जाता है। इसमें पहले में क्या है, पहले आर का अर्थ क्या है, रिड्यूस। रिड्यूस का मतलब वही है कि कच्चे माल का जो उपयोग हम करें वो कम से कम करें, यानी न्यूनतम संसाधन हमें इस्तेमाल करने हैं, यानी कच्चे माल या संसाधनों का न्यूनतम इस्तेमाल करना है। दूसरे आर का मतलब है रीयूज। रीयूज का मतलब क्या है कि इसमें हम जो संसाधन हैं उनका हम उत्पादों का पुनर्उपयोग कर पाएँ, तो ये रीयूज वाला कॉन्सेप्ट है। थर्ड आर का मतलब है रिसाइकल। देखिए रिसाइकल वाले कॉन्सेप्ट में इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि हम खराब उत्पादों का उपयोग करें, नहीं। रिसाइकल का मतलब ये है कि जो भी हम उत्पाद हैं उनको फिर से अगर उपयोग करते हैं तो उनको फिर से गुणवत्तापूर्ण बनाकर उपयोग करें। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि बिल्कुल घटिया सामान है उसको दोबारा रिसाइकल के माध्यम से उपयोग करें, नहीं, रिसाइकल के माध्यम से उनको फिर से गुणवत्तापूर्ण बनाएं तब यूज करें। तो ये थ्री आर वाला कॉन्सेप्ट इसमें अपनाया गया है। ये जो इस तरह का चक्रीय इकोनॉमी है वास्तव में ये आर्थिक व्यवस्था में कुछ भी बेकार नहीं है इसमें, क्योंकि इन अपशिष्टों के पुनरुपयोग से क्या है, नए उत्पादों के उत्पादन की व्यवस्था पर ये बल होता है, ये बिल्कुल फैक्ट की बात है। और कहीं ना कहीं इससे हमारे पर्यावरण को भी कह सकते हैं पर्यावरण का हितैषी है, पर्यावरण को इससे हानि नहीं पहुंचती है। तो अगर भारत जैसे देश में देखा जाए, आप लगातार देख रहे होंगे, अगर मैं कोई एक टॉपिक उठा लूँ, ई वेस्ट को उठा लूँ, यानी कि जो आपकी इलेक्ट्रॉनिक वेस्टेज होती है ये लगातार बढ़ती जा रही है इसकी मात्रा, हम सबके घरों में मोबाइल फ़ोन से लेकर हर चीज़ की मात्रा बढ़ती जा रही है। वास्तविकता क्या है आप लोग सब लोग जानते होंगे। वास्तविकता हमारे देश, सबसे बड़ी कमी हमारे देश में क्या है, हमारे देश में पुराने जो ओल्ड इलेक्ट्रॉनिक आइटम होते हैं उनको रिप्लेस करने का कोई साधन ही नहीं है, नहीं बदले जाते, बहुत कम, बहुत ना के बराबर। जबकि यूएसए वगैरह में रिप्लेस किए जाते हैं, जबकि हमारे यहाँ नहीं होता है। हमारे यहाँ रिसाइकल करने का या रिप्लेस करने का कोई माध्यम ही नहीं है, बहुत कम, बहुत कम ऐसी स्कीम चलती है जिसके जरिए हमारे पुराने प्रोडक्ट को बदला जाता हो। तो ये भी हमारे देश में बहुत बड़ी खामी है। तो इस वजह से भी हमारे यहाँ ई वेस्ट यानी कि इलेक्ट्रॉनिक कचरा लगातार बढ़ता चला जा रहा है। तो अगर हम ई वेस्ट को फिर से इसका मैनेजमेंट करके इसको पुनः अगर हम चक्रीय क्रम में इसका उत्पाद करें तो इसके रोजगार भी सृजन होगा और हमारे यहाँ जो ई वेस्ट के रूप में लाखों करोड़ रुपया जो बर्बाद हो जाता है उससे भी थोड़ा जो है हमें लाभ मिलेगा। भारत की स्थिति देखें, देखिए भारत की स्थिति अब इन सब चीज़ों में हम देखते हैं कि भारत, भारत ने कैसे किस तरह से अपनी अर्थव्यवस्था को यहाँ पर पारिस्थितिक पारिस्थितिकी के अनुकूल बनाने के लिए प्रयास किया है, वो हम यहाँ पर देखेंगे। तो भारत में चक्रीय अर्थव्यवस्था को अपनाने का जो सुझाव था वो ऑफिशियली आपका पहली बार किसी आधिकारिक निकाय के द्वारा यानी मध्य 2019 में नीति आयोग के द्वारा यह दिया गया। यानी नीति आयोग ने यह बात एक्सेप्ट की कि वास्तव में हमें जो है चक्रीय अर्थव्यवस्था वाला कॉन्सेप्ट अपना लेना चाहिए। अगर अपनी अर्थव्यवस्था का लॉन्ग टर्म में विकास करना है, यहाँ पर और ज़्यादा कह सकते हैं रोजगार का सृजन करना है, तो हमें ये अपना लेना चाहिए।
यहाँ पर इसने कुछ फैक्ट भी दिए नीति आयोग ने। इसके अनुसार अगले पाँच से सात वर्षों में अर्थव्यवस्था में लगभग एक दशमलव चार करोड़ रोजगार और लाखों उद्यमियों के सृजन की क्षमता है इसमें। यानी वास्तव में अगर थ्री आर वाला जो कॉन्सेप्ट है, चक्रीय अर्थव्यवस्था वाला कॉन्सेप्ट है, तो इसमें हम देखेंगे कि पाँच से सात साल में एक दशमलव चार करोड़ नए रोजगार यहाँ पे सृजित होंगे। साथ ही साथ नए जो उद्यमी हैं, लाखों जो एंटरप्रेन्योर हैं, जैसे मान लीजिए रिसाइकलिंग वाले नए नए प्लांट स्थापित होंगे तो उनके भी अपने उद्यमी खड़े होंगे, तो ये भी यहाँ पर इनका सृजन होगा। यानी ऐसे करके हमारी अर्थव्यवस्था का विकास और ज़्यादा होगा। यहाँ पे कुछ और भी गंभीर बातों का चिंतन यहाँ पर किया गया। बताया गया कि वर्ष 2050 तक विश्व की जनसंख्या बढ़कर 9.7 अरब हो जाने का अनुमान है और 3 अरब आबादी मध्यम वर्गीय उपभोग स्तर को प्राप्त कर लेगी। यानी ये भी बताया है 3 अरब आबादी ऐसी होगी जिनके पास बुनियादी आवश्यकता की जो जरूरतें होती हैं उनको पूरा करने के लिए वो साधन नहीं होंगे। तो ये बात भी यहाँ पर बताई गई है। आयोग के अनुसार इस स्थिति में 2050 तक विश्व को प्रति व्यक्ति लगभग इकहत्तर प्रतिशत अधिक संसाधनों की जरूरत होगी। यानी जब जनसंख्या बढ़ेगी तो हमें संसाधनों की भी ज़्यादा आवश्यकता होगी, जो उत्पादों और खनिजों के 2014 के 50 अरब टन से बढ़कर 130 अरब टन हो जाएगा। यानी अभी जो हम 50 अरब टन खनिज संसाधनों का इस्तेमाल करते हैं और उतनी जनसंख्या अगर हो जाती है उस समय लगभग 9.7 अरब के करीब हो जाती है, तो हमें कितने संसाधन चाहिए? 130 अरब टन संसाधन इन सभी की जरूरतों को पूरा करने के लिए चाहिए। लेकिन हमारे पास पृथ्वी पर जो संसाधन है वो सीमित मात्रा में, लिमिटेड मात्रा में, फिर कहाँ से आएंगे संसाधन? तो यहाँ पर वही है कि हमें संधारणीय विकास वाले वाले कॉन्सेप्ट को यहाँ पर अपना कर चलना पड़ेगा और भविष्य के लिए जो भी संसाधन है उनको बचा कर रखना पड़ेगा, तभी ये संसाधन हमें, बहुमूल्य संसाधन जो है हमें भविष्य में देखने को मिल पाएंगे, वरना ये सब विलुप्त होने के कगार पर पहुंच जाएंगे। अगली आपकी यहाँ पर हेडिंग आती है बदलता वैश्विक आर्थिक परिदृश्य और आत्मनिर्भरता। देखिए, आप लोग जानते होंगे हमारे भारत में ऑफिशियली सन 2020 में जो कोरोना पैंडेमिक आई, इसके बाद आत्मनिर्भर भारत का ऐलान किया गया हमारे माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा। उसके बाद कई सारे यहाँ पर जो आलोचक हैं या कई सारे जो अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में आलोचक बैठे हैं या अर्थशास्त्री बैठे हैं, उन्होंने इस कदम की भरपूर आलोचना भी की। उनका ऐसा कहना है कि भारत संरक्षणवाद की ओर बढ़ रहा है, भारत जो अंतर्राष्ट्रीय जो नियम कानून जो बने हुए हैं फ्री ट्रेड वाले, उनका उल्लंघन कर रहा है इस तरह की पहल करके। लेकिन यहाँ पर भारत ने ऐसा डिसीजन क्यों लिया, उस डिसीजन के बारे में हम यहाँ पर चिंतन मंथन करेंगे कि वास्तव में क्या जरूरत पड़ने पर, क्या जरूरत पड़ी हमें जो हमने इस तरह का आत्मनिर्भर भारत वाला अभियान अपनाया, तो वो हम यहाँ पर समझेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर इसी में आता है आत्मनिर्भरता एवं बहुपक्षवाद, सेल्फ रिलायंस एंड मल्टीलेटरलिज्म, इसके बारे में हम जानेंगे। तो विशेषज्ञों ने भारत द्वारा हाल में घोषित आत्मनिर्भरता अभियान को वैश्वीकरण और बहुपक्षवाद की धारणाओं के प्रतिकूल बताया है। हालांकि ये पहली बार नहीं है, ये पहली मर्तबा नहीं है कि जब हमारे यहाँ आत्मनिर्भर भारत अपने अभियान अपनाया हो। इससे पहले भी आप अगर याद करें, नेहरू जी के टाइम में भी नेहरू जी ने भी आत्मनिर्भर अभियान को बढ़ावा दिया था और उनकी ही देन ये है कि हम लोग खाद्यान्न के मामले में आत्मनिर्भर भी हो गए। यानी हमारी जो अमेरिका पर डिपेंडेंसी थी उस समय वो पूरी तरह से खत्म हो गई। 1980 तक आते आते, यानी 30 सालों के भीतर भीतर हम पूरी तरह से खाद्यान्न, अपने खुद के खाद्यान्न को उगाने में, सक्षम हो गए थे और यहाँ तक कि हमारे यहाँ इतना ज़्यादा खाद्यान्न उगाया जाने लगा कि हम अपने देश से एक्सपोर्ट भी करने लगे। यानी पहले जो खाद्यान्न हम 1950 से पहले यानी 50 या 60 के दशक में हम इंपोर्ट करते थे विभिन्न देशों से, खास करके अमेरिका से करते थे, तो अब हमने बिल्कुल ख़त्म कर दिया वो इम्पोर्ट करना। अब अपने यहाँ से उल्टा अनाज जो है दूसरे देशों को भेज रहे हैं। तो ये हमारे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है। तो यहाँ पर ऐसे ही बात बताई गई है कि जो अभी हल्ला मचाए पड़े हैं कि आत्मनिर्भर भारत अभियान अपनाया है, मोदी जी संरक्षण को बढ़ावा दे रहे हैं, अपनी इकोनॉमी को बंद इकोनॉमी कर देना चाहते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इससे पहले भी प्रयास किया जा चुका है, उसका एग्जाम्पल मैंने आपको नेहरू जी के टाइम का आपको दे दिया है। हाल में अगर हम बात करें तो हाल में भारत का यूएसए सहित कई अन्य देशों के साथ व्यापार संरक्षण के मुद्दे पर विवाद का माहौल बना रहा है। देखिए, अभी आपने देखा होगा 2008 का जो सब प्राइम संकट आया है, उसके बाद हम ये देखते हैं दुनिया की जितनी भी विकसित अर्थव्यवस्थाएं हैं वो कुछ ना कुछ संरक्षणवादी कदम उठा रही हैं, चाहे अमेरिका की हो, यूरोप की हो, सबने अपने अपने स्तर पर कुछ ना कुछ संरक्षणवादी कदम उठाए हैं। तो अगर वो लोग संरक्षणवादी कदम अपने यहाँ के लिए उठा सकते हैं तो फिर हम अपने यहाँ की अर्थव्यवस्था को क्यों नहीं बचा सकते हैं? भाई हमें भी तो उठाने चाहिए। तो इसको ध्यान में रखते हुए भी अगर हमने कदम उठा लिया तो कुछ गलत नहीं है। तो यहाँ पर बताया गया है, साथ ही भारत द्वारा पिछले कुछ वर्षों से अपने पुराने व्यापार समझौतों का संशोधन भी किया जा रहा है, जिनमें भारत का रुख कुछ संरक्षणवादी देखा गया है। ये बात बिल्कुल सही है कि भारत ने फिर अपने, यानी जब अमेरिका वाले अगर संरक्षणवादी अपना सकते हैं रुख, यूरोप वाले अपना सकते हैं, चाइना वाले चाइना वाले अपना सकती हैं, जापान के अपना सकते हैं, तो हम भी अपनाएंगे। हालांकि जो भारत की जो आत्मनिर्भर भारत भारत वाली जो पहल है, ये जिस तरह की वेस्टर्न कल्चर में या वेस्टर्न जितने भी इकोनॉमी जो इकोनॉमीज़ हैं जहाँ पर जो संरक्षणवाद का मॉडल अपना रहे हैं, उससे थोड़ा डिफर है। उस तरह का हमारे यहाँ संरक्षणवाद नहीं है। हमने संरक्षण अपने यहाँ के आत्मनिर्भरता में डाला है। हमने ये बिल्कुल नहीं कहा है कि हम बाहर से बिल्कुल अपना व्यापार बंद कर देंगे, नहीं, हम ये कोशिश कर रहे हैं। जैसे आपने सुना होगा गांधी जी ने उस समय जो है यहाँ पर, गांधी जी भी छोड़िए, गांधी जी से पहले भी स्वदेशी अपनाओ वाला जो कॉन्सेप्ट आया था, स्वदेशी अपनाने का मतलब ये नहीं था कि भाई विदेशी उत्पादों को हम बिल्कुल बहिष्कृत कर देंगे। हमने बस कोशिश ये की थी हम अपने स्थानीय स्तर के जो भी उत्पाद हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा यूज में लाएंगे, उनको ज़्यादा से ज़्यादा हम यहाँ पे यूज करेंगे ताकि हमारी स्थानीय इकोनॉमी है इसको भी बढ़ावा मिल सके, स्थानीय जो भी वेंडर्स हैं उनको भी लाभ हो सके। तो यही कॉन्सेप्ट यहाँ पर भी है। हम पूरी तरह से ये नहीं कह रहे हैं कि बिल्कुल खत्म कर दो, नहीं, व्यापार खत्म नहीं कर रहे हैं कर रहे हैं। हम कोशिश ये कर, कर रहे हैं कि हमारे यहाँ स्थानीय स्तर के जो भी उद्यमी हैं वो निकल कर आएँ, वो उन उत्पादों को सृजित करें। जैसे हमारे यहाँ देखिए मोबाइल का निर्माण है, अगर आप सोचने वाली बात है, चाइना से बहुत भारी मात्रा में मोबाइल का इंपोर्ट करते हैं। मोबाइल कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, मोबाइल हमारे देश में बनाए जा सकते हैं। हमारे यहाँ बहुत अच्छी अच्छी टेक्नो टेक्निकल कंपनियां भी हैं, जैसे हम डिक्सन टेक सुनी होगी ये कंपनी, तो डिक्सन टेक क्या है, गैजेट बनाती है। ये गैजेट जो होती है विभिन्न कंपनियों के गैजेट कॉन्ट्रैक्ट पे बनाती है। इसमें बहुत बहुत नामी गिरामी कंपनियां भी शामिल हैं। अगर आप कभी गूगल करेंगे तो आप पाएंगे डिक्सन टेक अपने देश की एक नामी गिरामी जो आपकी कह सकते हैं गैजेट बनाने वाली कंपनी है। ये टीवी वगैरह बहुत सारी चीज़ें, फ्रिज वगैरह बहुत सारी कंपनियों की तैयार करती है भारत में। तो ऐसा नहीं है कि भारत में प्रतिभा की कमी है, भारत में कंपनियों की कमी है, सब कुछ है। बस क्या है, थोड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर या कह सकते हैं एक आधारभूत संरचना अगर तैयार कर दी जाए तो हमारे यहाँ भी स्वदेशी ब्रांड भी यहाँ पर फल फूल सकते हैं, स्वदेशी ब्रांड भी हमारे यहाँ उत्पादन कर सकते हैं। तो ये बात यहाँ पर हम इसमें बढ़ावा देने की कोशिश कर रहे हैं।
हालांकि भारत की हाल में घोषित आत्मनिर्भरता पर बल देने के निर्णय को संरक्षणवादी नहीं बल्कि विश्व की आर्थिक संरचना के बदलते स्वरूप के परिप्रेक्ष्य में देखे जाने की जरूरत है। ये बात बिल्कुल फैक्ट की बात है। बदलता वैश्विक परिदृश्य यानी कि चेंजिंग ग्लोबल सिनेरियो, आप लोग जानते होंगे जो कोल्ड वार वाला सीजन रहा है, यानी यूएसए और यूएसएसआर के बीच जो कोल्ड वार चला है, तो कोल्ड वार के दौरान तो आपने देखा होगा कि दोनों इकोनॉमी आपस में टकरा रही थी, यानी यूएसएसआर वाली भी टकरा रही थी और यूएसए वाली भी टकरा रही थी अर्थव्यवस्थाएं। लेकिन जब कोल्ड वार खत्म हुआ है तो उसके बाद हम ये देखते हैं कुछ नई इकोनॉमीज का उदय हुआ है, जैसे चाइना की अर्थव्यवस्था जो उभर कर सामने आई है, चाइना की सामने आई है। इसके अलावा चाइना जब उभर कर सामने आया है तो यूएसए और चाइना का कॉन्फ्लिक्ट भी यहाँ पे नजर आने लगा है, क्योंकि आप देखेंगे एशिया पैसिफिक में चाइना का दबदबा बढ़ने लगा है और ऐसे में जो अमेरिका वाले हैं वो नाराजगी जताने लगे हैं, कहीं ना कहीं चाइना जो है आगे चलकर भविष्य में हमारे लिए कंपटीशन क्रिएट करेगा और अच्छी खासी कंपटीशन भी हमें देगा। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर हम देखेंगे इस तरह से एक द्वंद्व वाली स्थिति भी चल रही है। चाइना वाले भी अपने स्तर से लगातार प्रयासरत हैं, चाइना वाले भी अपनी विस्तारवादी नीति अपनाए हुए हैं, ऊपर से अमेरिका वाले भी अपनाए हुए हैं। तो इन सबको देखते हुए हमें कहीं ना कहीं कदम उठाने ही पड़ेंगे। दूसरी बात आपने ये भी देखी होगी, जो कोविड आपके यहाँ आया, कोविड आपके यहाँ नहीं मतलब पूरी दुनिया में कोविड जो आया, कोविड नाइन्टीन, तो उसके बारे में भी विशेषज्ञों की ये राय है कि जो कोरोना वायरस है इस पर वास्तव में चाइना जो है रिसर्च कर रहा था, इस पर वास्तव में टेस्टिंग कर रहा था और इसको एक वेपन के तौर पर इस्तेमाल करने के लिए, यानी हथियार, जैविक हथियार के तौर पर इस्तेमाल करने के लिए इसको तैयार कर रहा था। लेकिन परिणाम ये हुआ कि ये वहाँ से लीक हो गया, यानी वुहान लैब से लीक हो गया, पूरी दुनिया में ये फैल गया। तो ये भी यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि वास्तव में ऐसा कभी हो सकता है आने वाले समय में कि ये जो जितने बड़े बड़े देश हैं कुछ इस तरह के वायरस का इजाद कर लें और दूसरे देशों की आबादी को ख़त्म कर दें और अपने देश का वर्चस्व वहाँ पर जाके स्थापित कर लें, ये भी हो सकता है। तो इन सब कदमों को देखते हुए, इन सब बातों को ध्यान में देखते हुए भारत सरकार ने यहाँ पर कदम उठाना बहुत सही समझा। तो भारत के द्वारा आत्मनिर्भरता पर दिया जाने वाले बल की बेहतर समझ के लिए विश्व को इसे निम्न नियामकों के आलोक में देखने की जरूरत है। जैसे यह भारत का चीन के साथ बढ़ते व्यापार घाटे को नियंत्रित करने की एक कोशिश है। वास्तव में ये बात बिल्कुल सही है कि अभी हम सबसे ज़्यादा सामान इंपोर्ट जो है, आप जो भी देखते होंगे गैजेट के मामले में, वो चाइना से करते हैं। तो कहीं ना कहीं ज़रूरत ये है कि चाइना पर हमारी निर्भरता कम हो। कोविड नाइन्टीन महामारी और विश्व व्यापार में चीन के प्रति बढ़ते संदेह के मद्देनजर विश्व की कुछ जो मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, यानी बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं, इनके द्वारा अपने चीन स्थित उत्पादन केंद्रों को दूसरे देशों में स्थानांतरित करने की कोशिश की जा रही है। ये बिल्कुल सही बात है। जो वुहान लैब वाला जो कॉन्सेप्ट है, वुहान लैब वाली जो न्यूज़ है, तो वो न्यूज़ गलत नहीं है। बहुत सारे वैज्ञानिकों का भी दावा ये है, वो, वो न्यूज़ बिल्कुल सही है। चाइना एक वेपन ही तैयार कर रहा था कोरोना के फॉर्म में, वो वहाँ से बस लीक हो गया, इसे और लीथल बनाने की तैयारी थी चाइना की। तो ये यहाँ पर जो एमएनसी जो काम कर रही हैं वो ये कह रही हैं कि अब चाइना जैसे देश से अब हटना चाहिए, क्योंकि चाइना में कभी भी कुछ हो सकता है, आने वाले साल में चाइना कुछ भी कर सकता है। तो ये एक फैक्ट की बात है। यहाँ पर अब क्या है, इन देशों के लिए जो जो कि चाइना में इनके प्रोडक्शन हाउस लगे हुए थे, अगर ये भारत जैसे देश में आते हैं तो भारत को भी इससे फ़ायदा होगा, क्योंकि भारत की जनसंख्या लगातार, हमारे यहाँ जनसंख्या की जो लाभांश है वो भी उसकी ओर बढ़ रही है जनसंख्या, हमारे यहाँ युवा जनसंख्या सबसे ज़्यादा है, ज़्यादा है, युवा कार्यबल भी हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा है और सस्ता श्रम भी है। तो ऐसे में जो आपकी एम एन सीज वगैरह हैं वो भारत की ओर यहाँ पर लालायित होंगी, भारत में अपने प्लांट लगाने के लिए ये कह सकते हैं आगे आएंगी। भारत सरकार भी तमाम तरह की जो है स्कीम चला रही है, जैसे make in India, assemble in India. तो इसके माध्यम से प्रयास यही किया जा रहा है कि कैसे भी करके हमारे यहाँ जो विदेशी कंपनियां हैं उनको अपने देश में यहाँ पर बुलाया जाए, विदेशी कंपनियों के प्रोडक्शन हाउस अपने यहाँ स्थापित करवाए जाएं, जिससे कि हमारे देश में भी रोजगार बढ़े और जो हमारी चाइना के ऊपर डिपेंडेंसी है वो कम हो जाए। बेरोजगारी, जनसांख्यिक लाभ एवं अधिकांश कृषिगत उत्पादों के अतिरिक्त इत्यादि कारणों से भारत अपने व्यापार की पुनर्संरचना करने को उत्सुक है। यानी हमारे यहाँ एक तो बेरोजगारी भी है, अच्छी खासी पॉपुलेशन भी है, अच्छा खासा कार्यबल भी है, यानी कि जो वर्कफोर्स है हमारे यहाँ अच्छी खासी है। तो ये सब चीज़ें होने की वजह से भी हम ये कोशिश कर रहे हैं कि अपनी अर्थव्यवस्था की पुनर्संरचना करके हम यहाँ पर अपने यहाँ कैसे भी करके अपने यहाँ जो भी है यानी व्यापार को अपने बढ़ा सकें। तो भारत अब भी यहाँ पर वैश्वीकरण, बहुपक्षवाद और विदेशी निवेश का एक प्रबल मुख्य मुख्य जो है पक्षधर भी है। ऐसा नहीं है कि हमने अपनी अर्थव्यवस्था पूरी तरह से बंद कर ली हो, ऐसा बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं किया है, बस हमने थोड़ा सा अपने यहाँ जो है कह सकते हैं एक मामूली सा सुधार किया है। अगली आपकी जो हेडिंग है ये है बुरे बैंक, बैड बैंक। देखिए बैड बैंक वाली समस्या आप जानते होंगे, पढ़ भी चुके हैं। खास करके एनपीए जिन बैंकों का बढ़ जाता है, नॉन परफॉर्मिंग असेट, तो बाद में उनकी वजह से बैंक जो दिवालिया हो जाते हैं या डूबने के कगार पे पहुंच जाते हैं तो उन्हें हम बुरे बैंक के रूप में जानते हैं। तो यहाँ पर वही बताया गया है कि बुरे कर्ज का भार, जैसे कि बैंकों में फंसे हुए कर्ज, नॉन परफॉर्मिंग असेट है, विशेषकर आपके सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक जो हैं, पीएसबी, पब्लिक सेक्टर बैंक, यानी कि कहने का मतलब ये सरकारी बैंक, पिछले कुछ वर्षों से हर गुजरती तिमाही के साथ इनका जो कर्ज बढ़ता जा रहा है और इसके बहुत सारे कारण भी हैं। यानी आप ये देख रहे होंगे जो भी सरकारी बैंक है उन पर लगातार कर्ज जो है आपका एनपीए जो है उनका लगातार बढ़ता जा रहा है, उसमें कमी नहीं आ रही, लगातार जबकि लगातार उनका बढ़ता जा रहा है। तो इसकी वजह से यहाँ पर यह भी देखने को मिल रहा है कि आने वाले समय में ये बैंक दिवालिया भी हो सकते हैं। दिवालिया का मतलब आप जान रहे होंगे, बैंक ये कह दे हमारे पास पैसा ही नहीं है और उसमें रखा हुआ सारा पैसा वो पूरा जब्त कर ले, किसी को कुछ भी वापस ना मिले, तो ये दिवालिया होना कहते हैं। तो यहाँ पर बताया गया है कि सितंबर 2019 तक देश के अनुसूचित जो वाणिज्यिक बैंक है, कॉमर्शियल बैंक हैं, इनका इनकी सकल गैर निष्पादनकारी परिसंपत्तियां नौ दशमलव तीन प्रतिशत थी। यानी इनका जो जो अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक है इनका एनपीए एनपीए कितना था, नौ दशमलव तीन फीसद इनका एनपीए था। इनके जितना भी जो बन रहा है इनका कैपिटल उसका नौ दशमलव तीन प्रतिशत एनपीए था। वहीं सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों का एनपीए और भी ज़्यादा था, लगभग इनका सकल ऋणों का जो है चौदह दशमलव छः फीसद जो है एनपीए था। यानी जितने इन्होंने ऋण बांटे हैं, जितने भी इन्होंने लोन दिए हैं, उसका लगभग पंद्रह पंद्रह फीसद मान के चलते हैं इनका एनपीए था।
अगर हम बात करें पब्लिक बैंक की, तो पब्लिक बैंक की स्थिति बहुत ज़्यादा विकराल है, या कह सकते हैं बहुत ज़्यादा दुर्गम स्थिति है, क्योंकि सबसे ज़्यादा कह सकते हैं व्यवसाय में हिस्सेदारी भी पब्लिक बैंक की है, क्योंकि लोग मोस्टली सरकारी बैंक से ही खाता खुलवाने में ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हैं। उनका मानना यह है सरकारी बैंक के किसी परिस्थिति में कोई कोई अगर मान लीजिए बात हो जाती है तो सरकार जिम्मेदार होगी। तो इस वजह से भी यहाँ एक समस्या है। यानी इन बैंकों की देश की बैंकिंग व्यवसाय में लगभग हिस्सेदारी सत्तर फीसद है, और ऐसे में ये बैंक मान लीजिए दवा दिवालिया हो जाए या इन पर एनपीए का संकट बढ़ जाए तो आने वाले समय में ये अपने ग्राहकों को फिर क्या देंगे, अपने ग्राहकों को क्या लाभ दे पाएंगे? नहीं दे पाएंगे। ग्राहकों को अपने जो आपके छोटे छोटे ग्राहक हैं उनको लोन वगैरह प्रोवाइड करवा पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। तो कहीं ना कहीं एक विश्वास है, वो विश्वास भी खत्म होगा। तो इस वजह से बुरे बैंक वाले कॉन्सेप्ट से निकलने का हमें यहाँ पर प्रयत्न करना चाहिए। हालांकि आरबीआई ने समय समय पर अपने बहुत सारी स्कीम लॉन्च की हैं, आरबीआई जो है बहुत सारे कार्यक्रम भी चलाए जो एनपीए को दूर करने के लिए, एनपीए को निकालने के लिए। जैसे आपने देखा होगा एक स्कीम जो थी वो थी आधारभूत ढांचे के आसान पुनर्वित्तीयन वाली स्कीम थी, जिसको फाइव पाँच बट्टे पच्चीस योजना के नाम से जो थी, ये भी एक स्कीम लॉन्च की थी। या परिसंपत्ति पुनर्निर्माण कंपनी जिसे बोलते हैं एआरसी के रूप में भी एक, एक स्कीम लॉन्च की। इसके अलावा यहाँ पर आपने देखा होगा एसडीआर के रूप में, एक्यूआर के रूप में, यानी असेट क्वालिटी रिव्यू के रूप में भी ये भी एक स्कीम लॉन्च की। हालांकि आरबीआई के द्वारा जितनी सारी ये योजनाएं लाई गई, जितने सारे कॉन्सेप्ट लाए गए, तो ये सब योजनाएं फ्लॉप हो गई। ये योजनाएं अपनी पूरी तरह से पूरी कार्य क्षमता के साथ कार्य नहीं कर पाई और ना ही एनपीए की वसूली के लिए बहुत ज़्यादा ये सहायक सिद्ध हुई, बहुत ज़्यादा जो है इनसे लाभ भी निकल कर नहीं आया। तो इस वजह से भी आरबीआई को से ये बार बार ये कहा जा रहा है कि आप अपना ये कॉन्सेप्ट है ये चेंज कीजिए। बुरे बैंक के मॉडल, यानी बुरे बैंक को हम किस तरह से हम बाहर निकालें, बुरे बैंक को कैसे हम यहाँ पर नॉर्मल बैंक बनाएं, तो वो बताया गया है। तो बुरे बैंक की स्थापना के कई मॉडल हैं, बताए गए हैं कैसे कैसे कई मॉडल हैं। भारत को इसके एक ऐसे मॉडल की आवश्यकता है जो इसकी दो महत्वपूर्ण जरूरतों को पूरा कर सके। कौन कौन सी जरूरतें हैं? पहली जरूरत यह है कि यह बैंकों के एनपीए को उनकी बैलेंस शीट से हटा सके। यानी कि अभी आप देख रहे होंगे जो बैंकों में ट्विन बैलेंस शीट वाली समस्या क्रिएट हो रही है, टीबीसी के नाम से जानते हैं जिसे हम अभी आगे पढ़ेंगे बैलेंस शीट के बारे में, ट्विन बैलेंस शीट की समस्या जो क्रिएट हो रही है ये समस्या दूर हो जाए। दूसरी बात यह है इन बैंकों में पूंजी निषेचन, कैपिटल इन्फ्यूजन की व्यवस्था हो, यानी कि यहाँ पर यह भी होना चाहिए कि इन बैंकों में जो कैपिटल निषेचन है उसकी व्यवस्था भी हो जाए। यानी कहने का मतलब क्या है, जो एनपीए वाली जो समस्या है, एनपीए वाली समस्या के लिए सरकार कुछ ऐसे कदम उठाए जिससे कि एनपीए की वसूली भी हो जाए और यहाँ पर बैंकों का कर्ज वो है कम हो जाए। और वहीं दूसरी बात यह है कि यहाँ पर जो आपका जो पूंजी निषेचन है, पूंजी निषेचन का मतलब यह है समय समय पर जो गवर्नमेंट पैसा प्रोवाइड करवाती है, तो पैसा जो प्रोवाइड गवर्नमेंट के द्वारा करवाया जा रहा है उस पैसे से क्या हो, गवर्नमेंट कहीं ना कहीं जो ये इनकी जो परिसंपत्तियां फंसी हुई हैं या इनका जो लिक्विडिटी जो कम बनी हुई है वो लिक्विडिटी बनी रहे। तो ये, ये बात यहाँ पर बताई गई है।
यहाँ पर सार्वजनिक क्षेत्र पुनर्वास एजेंसी है, पारा जिसे हम कहते हैं, यानी पारा का मतलब है public sector asset rehabilitation agency है। खास करके एनपीएस को जो यहाँ पर ठिकाने लगाने के लिए बनाई गई है ये एजेंसी, इसके बारे में पढ़ चुके हैं पहले ही। तो सार्वजनिक क्षेत्र पुनर्वास एजेंसी पारा के स्थापना की सलाह यह आर्थिक सर्वेक्षण 2016-17 के द्वारा इसे सुझाया गया और ये इसी श्रेणी के अंतर्गत की, की गई ताकि जो एनपीए वगैरह है इसको कम किया जा सके। यानी कि जो आपकी पारा बनाई गई है, यानी कि public sector asset rehabilitation agency, वो इसीलिए बनाई गई है ताकि एनपीए की समस्या से बाहर निकला जाए। वैसे हाल में आपके यहाँ दो नीतियाँ भी अपनाई गई हैं। वैसे हाल में जो दो नीतिगत फैसले भी लिए गए हैं और इनका कुछ सकारात्मक प्रभाव भी पड़ा है। पहला प्रभाव बताया गया है कि सरकार द्वारा सार्वजनिक क्षेत्र बैंक हैं, इनमें पूंजी निषेचन की प्रक्रिया को तेज और मजबूत किया गया है। पूंजी निषेचन का मतलब क्या है कि सरकार ने समय समय पर इनको आर्थिक सहायता सहायता भी दी है, इन बैंकों को अपनी तरफ से आरबीआई के जरिए पैसा भी अतिरिक्त मुहैया करवाया है, जिससे कि बैंक में जो भी लिक्विडिटी है वो बनी रहे। इसके अलावा वर्ष 2018-19 में शोधन अक्षमता और दिवालियापन कानून का प्रवर्तन किया जाना, जिसके माध्यम से बैंकों के बुरे ऋणों की उगाही प्रक्रिया तेज हो सकी है। यानी कि जो गवर्नमेंट जो आपका शोधन अक्षमता और दिवालियापन कानून लेकर आई है, जिसके जरिए जो भी बैंक का कर्ज न चुकाने वाले लोग हैं उन पर कड़ी कार्रवाई हो पा रही है, तो इस वजह से भी कहीं ना कहीं बैंकों को जो है अपना कर्ज वसूलने में आसानी हुई है। तो ये बात यहाँ पे बताई जा रही है कि गवर्नमेंट कैसे प्रयासरत है। अगली आपकी हेडिंग है जनसांख्यिकी लाभांश, डेमोग्राफिक डिविडेंड। देखिए इसके बारे में आप चैप्टर 20 में ही बहुत डिटेल में पढ़कर आए हैं, कुछ ज़्यादा बताने की मुझे ज़रूरत नहीं है, बहुत अच्छे से आप इसके बारे में कवर करके आए हैं। फिर भी हम जान लेते हैं, यहाँ पर एक बार इसको फिर से रिपीट हुआ है तो यहाँ पर फिर से हम रिवाइज कर लेते हैं। ये बात हम सब लोग जानते हैं कि हमारे देश की जनसंख्या आने वाले समय में चाइना को सरपास कर देगी, यानी हम लोग पहले पायदान पे दुनिया में पहुंच जाएंगे। भारत की आबादी दुनिया में सबसे ज़्यादा होगी, ये हम पहले पायदान पे हम पहुंच जाएंगे। साथ ही साथ भारत में एक स्थिति और देखी गई है कि भारत में 2020 के बाद जहाँ पर पूरी दुनिया में युवाओं यानी कि जो आपके वर्किंग एज है, वर्किंग एज वाले पर्सन्स की कमी होगी, वहीं भारत में सबसे ज़्यादा युवा इसी एज की 2020 के बाद आपको देखने को मिलेंगे। तो ये भी हमारे लिए एक जनसांख्यिकी लाभांश की स्थिति है। डिपेंड वही करता है जो हमने कल भी आपको डिस्कस किया था चैप्टर 20 में, अगर हम इन सबको एक अच्छा खासा मानव संसाधन बना पाए तो यही जनसंख्या हमारे लिए एक जनसांख्यिकी लाभांश का काम करेगी। और इनको अगर हम गुणवत्तापूर्ण जो बुनियादी अवसंरचना है या बुनियादी जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है वो प्रोवाइड नहीं करवा पाए तो ये हमारे लिए एक बोझ भी बन सकती है। ये बात भी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो वैश्विक जनसांख्यिकी आंकड़ों के अनुसार 2016 में बदलाव का समय देखा गया है। बताया गया है उन्नीस सौ पचास के बाद से पहली बार अग्रिम देशों की संयुक्त डब्ल्यू ए जनसंख्या 15 से उनसठ वर्ष के आयु वर्ग वाली गिर रही है। यानी अग्रिम देश का मतलब क्या है, जो अर्थव्यवस्थाएं पहले आज़ाद हो चुकी हैं, जहां डेवलपमेंट पहले से चल रहा था, जैसे अमेरिका हुआ, ब्रिटेन की इकोनॉमी हुई या यूरोप की और भी इकोनॉमीज हुई आपकी, इनमें डेवलपमेंट पहले से चल रहा था। तो ये बताया गया है कि इनमें जो वर्किंग एज वाले पर्सन हैं उनकी संख्या में यहाँ पर कमी देखी गई है।
वहीं यूएनओ के अनुमानों के मुताबिक अगले तीन दशकों के लिए चीन और रूस अपने डब्ल्यू ए डब्ल्यू ए का मतलब मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ, इसका मतलब है वर्किंग एज, यानी कि यहाँ पर डब्ल्यू ए का मतलब जो है वो वर्किंग एज, यानी कि जो कार्यशील जनसंख्या जिसे हम बोलते हैं, तो उसको डब्ल्यू ए डब्ल्यू ए शॉर्ट में बोला गया है। कार्यशील जनसंख्या बार बार नहीं कहेंगे, पंद्रह से उनसठ वर्ष की कार्यशील जनसंख्या होती है, इसके लिए हमने डब्ल्यू ए वर्ड यूज कर लिया है शॉर्ट में। तो यहाँ बताया गया है कि चीन और रूस अपने डब्ल्यू ए को बीस प्रतिशत से अधिक गिरता हुआ देखेंगे, यानी सबसे ज़्यादा गिरावट चाइना में और रूस में देखने को मिलेगी। चाइना में गिरावट देखने का मतलब क्या है, उनकी जो वन चाइल्ड पॉलिसी थी, यानी कि एक बच्चा नीति थी, इसकी वजह से उन्हें ये खामियाजा उठाना पड़ेगा। यानी वन चाइल्ड पॉलिसी की वजह से वहाँ पर सबसे ज़्यादा बूढ़ों की संख्या बढ़ चुकी है, यानी कि अब बूढ़े लोग बहुत ज़्यादा हो गए हैं। लेकिन इस कदम को देखते हुए चाइना क्या कर रहा है, अब चाइना ने थ्री चाइल्ड पॉलिसी ला दी है, यानी एक बच्चा वाली नीति खत्म कर दी, अब तीन बच्चे तक करने की आज़ादी दे दी है। लेकिन आने वाले समय में तीन बच्चे भी बहुत जल्दी पैदा थोड़ी ना हो जाएंगे भाई, आप मान के चलिए, यानी कि तीन बच्चे पैदा करने में पाँच, पाँच से छः साल तो लग ही जाएंगे एक एक फैमिली को अगर मान के चलें तो ये तीन बच्चे जब पैदा होंगे पाँच से छः साल में, तो लगभग बीस साल के बाद जाकर तैयार होंगे ये। तो कहीं ना कहीं इस, इस दौर में आप देखेंगे चाइना की जो ग्रोथ है वो कम पड़ जाएगी। वहीं भारत की स्थिति देखें तो भारत, भारत में तो ऑलरेडी हमारे पास जनसंख्या तैयार हो रही है, जनसंख्या हमारे पास बहुत ज़्यादा युवा है, यानी आप देख सकते हैं भारत में जब दुनिया में छप्पन मिलियन युवाओं की कमी होगी, जब छप्पन मिलियन कार्यशील जनसंख्या की कमी होगी, उस समय हमारे यहाँ लगभग उनचास मिलियन के करीब युवा तैयार बैठे हैं काम करने के लिए। तो यहाँ पर वही है कि जबकि भारत अपनी डब्ल्यू ए आबादी के साथ जनसांख्यिकी रूप से फायदा की, फायदे की स्थिति में दिखता है, इसी अवधि में इसके एक तिहाई बढ़ने की संभावना व्यक्त भी की गई है, यानी इसमें और एक तिहाई की वृद्धि यहाँ पर हो सकती है, इसमें ये बात भी यहाँ पर बताई गई है। अधिक डब्ल्यू ए यानी कि वर्किंग जो एज है, जनसंख्या वाले देश अधिक लाभ वाली स्थिति में दिखाई पड़ते हैं, क्योंकि युवा जनसंख्या उनके यहाँ ज़्यादा है, क्योंकि युवा जनसंख्या अधिक उद्यमशील होती है, यानी काम ज़्यादा करती है, उससे क्या होगा, उत्पादन क्षमता में वृद्धि होती है। अधिक बचत करने वाला वह वर्ग जो है प्रतियोगात्मक प्रभाव की अगुवाई कर सकता है, यानी कि सेविंग्स भी अच्छी खासी होती हैं, क्योंकि युवा जनसंख्या है तो अपने भविष्य के बारे में भी सोचेगी, जब रोज, रोजगार मिल जाएगा तो उस भविष्य के बारे में भी सोचेगी। तो वृद्धि की वजह से उनके पास बड़ा राजकोषीय आधार हो जाता है, यानी कि जब ये इतनी सारी जनसंख्या देश के लिए काम करेगी, उत्पादन करने के लिए काम करेगी, तो ऑब्वियस सी बात है हमारे पास राजकोष भी लगातार इकट्ठा होगा। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि हमारी जो डिपेंडेंसी है अन्य अर्थव्यवस्थाओं पर, वो डिपेंडेंसी भी हमारी कम हो जाएगी। यहाँ पर अगली हेडिंग है भारत के जनसांख्यिकी आंकड़े, इंडियाज डेमोग्राफिक्स, यानी इसके बारे में हम देखेंगे। तो यहाँ पर जो आपके जनसांख्यिकी आंकड़े हैं, तो तमाम जो देश जैसे भारत, ब्राजील, कोरिया, चाइना, तो इन सबको कंपेयर करके ये आंकड़े बताए गए हैं कि भारत की स्थिति क्या है। तो भारत और इसके राज्यों की वृद्धि की संभावनाओं पर असर पड़ता है। अगर हम देखें दूसरे देशों की तुलना में भारत का जनसांख्यिकी चक्र करीब 10 से लेकर 30 वर्ष पीछे है, यानी कि अगर हम यहाँ पर ये देखते हैं कि हमारे यहाँ युवा होने वाली जो दर है, जिसको हम बोल सकते हैं, जैसे चाइना के मुकाबले, अपने यहाँ के मुकाबले चाइना में हमारे यहाँ से 20 साल पहले ही लोग युवा हो चुके थे, लेकिन अब वो वृद्धावस्था की ओर बढ़ चुके हैं, तो हम लोग 10 से 30 साल पीछे हैं। और यानी हमारे यहाँ जो युवा जनसंख्या हो रही है वो अब होना स्टार्ट हुई है, 2020 के बाद होना स्टार्ट हुई है। जबकि वहाँ पर चाइना में अगर अभी हम जाएंगे तो चाइना में लोग रिटायरमेंट पर पहुँच गए हैं। अब 2020 में लोग रिटायरमेंट पे पहुँच चुके हैं, 2020-21 में अब रिटायर होने लगे हैं। तो कहीं ना कहीं हमारे लिए एक लाभ की स्थिति है और इन देशों के लिए हानि की स्थिति है। भारत का डब्ल्यू ए और नॉन डब्ल्यू ए, यानी कि नॉन डब्ल्यू ए का मतलब क्या है, नॉन वर्किंग एज अनुपात अधिकतम 1.7 पर रह सकता है, यानी इससे ज़्यादा नहीं है। जबकि आप ब्राज़ील का, चाइना का या फिर अन्य देशों का उठाकर देखें तो यहाँ पर जो डब्ल्यू ए और एन डब्ल्यू ए है ये अनुपात काफ़ी ज़्यादा है, जबकि हमारे यहाँ बहुत कम है, बराबर है। यानी अगर हम चाहें तो जो एन डब्ल्यू ए वाली जनसंख्या है इसको भी काम में लगा सकते हैं। नहीं, एन डब्ल्यू ए वाली जनसंख्या हमारी बहुत ज़्यादा नहीं है, माने यानी बिल्कुल बहुत कम के ना के बराबर ही है। दूसरे देशों की तुलना में भारत अपने डब्ल्यू ए और एन डब्ल्यू ए के अधिकतम अनुपात के आसपास कहीं अधिक समय के लिए बना रहेगा। यानी कहने का मतलब ये क्या है कि हमारे यहाँ जो डब्ल्यू ए वाली जो जनसंख्या है वो लंबे समय तक बनी रहेगी, क्योंकि हमारे यहाँ नए नए बच्चे पैदा हो रहे हैं, युवा भी होते जा रहे हैं और युवाओं की संख्या लगातार बढ़ती रहेगी। तो ऐसा नहीं है कि हमारे यहाँ डब्ल्यू एकदम खत्म हो जाएगा, नहीं, हमारे यहाँ अभी भी बहुत 20-25 साल की संभावनाएं हैं। अब देखिए इन सब में अभी जो आप लोग इन सब देशों में संकट देख रहे हैं, यूरोप के देशों में, अमेरिका में या फिर चाइना वगैरह, रसिया वगैरह में देख रहे हैं संकट के यहाँ पर जनसंख्या लगातार बूढ़ी होती चली जा रही है, वर्किंग एज वाले पर्सन बहुत कम रह गए हैं। इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है कि इन सब देशों ने जो सेकंड वर्ल्ड वार हुआ था इसकी मार झेली थी। तो सेकंड वर्ल्ड वार में इनके यहाँ पर जितने भी पुरुष थे, मोस्टली इनके जितने भी पुरुष थे वो तो युद्ध में गए थे, खास करके यूरोप के देशों के, अमेरिका के देशों में वो तो युद्ध में संलग्न थे। तो ऐसे में वहाँ पर जो बाद में विकास हुआ, युद्ध युद्धोत्तर जो विकास हुआ है, उसके बाद इन सब की जो दरें नहीं है वो समान रही हैं। तो वही बात बताई गई है कि इन सभी देशों में द्वितीय विश्व युद्ध के बाद का समय लगभग एक समान बहुत अधिक कुल प्रजनन दर, इसे हम टोटल फर्टिलिटी रेट कहते हैं, टीएफआर के साथ शुरू हुआ। यानी कि बहुत अधिक जो उनकी प्रजनन दर जो रही है लगभग समान रही है, क्योंकि जब युद्ध खत्म हुआ है, युद्ध के उपरांत जो भी सैनिक वापस आए हैं, जो भी जनसंख्या रिहेबिलिट हुई है, पुनर्स्थापित हुई है, उसके बाद आप समझ सकते हैं आगे आगे का प्रोसेस आगे बढ़ा है, बच्चे वगैरह पैदा हुए हैं, उनका लालन पालन स्कूल वगैरह गए हैं, तो उसमें बहुत एक देरी हुई है। और वो सब जितने भी देश जो युद्ध की चपेट में रहे उन सब में विकास लगभग एक साथ हुआ है। तो उसी वजह से आज के समय में वो एक साथ सभी देश जो जनसंख्या जो बूढ़ी होती जा रही है उसका भी सामना करते जा रहे हैं, यानी एन डब्ल्यू ए का सामना करते जा रहे हैं। इसके अलावा स्थान संबंधी विशिष्टता भी है, यानी कुछ चीज़ें ये देखी गई हैं कि कुछ क्षेत्रवार स्थिति भी ऐसी होती है जहाँ पर प्रजनन दर ज़्यादा या कम होती है। जैसे बताया गया है कि भारत के पास उसके जनसांख्यिकी प्रोफाइल और विकास के मामले में राज्यों के बीच बड़ी विविधता है।
यहाँ प्रायद्वीपीय भारत और आंतरिक प्रदेशों के बीच एक स्पष्ट विभाजन है। प्रायद्वीपीय भारत का मतलब क्या है? जैसे बंगाल, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु और आंध्र जैसे राज्य जो हैं, और वहीं आंतरिक प्रदेश में आपका एमपी, राजस्थान, यूपी, बिहार, इनकी स्थिति जो देखें तो यहाँ पर जनसंख्या का इन दोनों में बहुत ज़मीन आसमान का अंतर हमें देखने को मिलेगा। तो डब्ल्यू ए जनसंख्या में सटीक वृद्धि और गिरावट के साथ प्रायद्वीपीय राज्य चीन और कोरिया के निकट स्वरूप प्रदर्शित करते हैं। यानी कि हमारे जो प्रायद्वीपीय भारत के राज्य हैं इनकी जनसंख्या वृद्धि दर समान बिल्कुल उसी अनुरूप चल रही है जैसे चाइना और कोरिया की चल रही है। यानी कि यहाँ पर अब रिटायरमेंट वाली जनसंख्या तैयार होने लगी है, यानी यहाँ पर लोग अब रिटायरमेंट के करीब पहुँच गए हैं। जबकि इसके उलट डब्ल्यू ए जनसंख्या में कुछ समय की वृद्धि के साथ भीतरी प्रदेश अपेक्षाकृत युवा और गतिशील बने रहेंगे। यानी हमारे जो अंदर के प्रदेश हैं, खास करके एमपी, राजस्थान, यूपी, बिहार, यहाँ पर काफ़ी संख्या में लोग जो है तैयार हो रहे हैं, काफ़ी संख्या में युवा लोग कह सकते हैं अपना योगदान देने के लिए तैयार हो रहे हैं। तो ये भी हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो राज्यों के बीच यह अंतर उनके अलग अलग टीएफआर की वजह से हुआ है। यानी टीएफ, टीएफआर का मतलब क्या है? टोटल फर्टिलिटी रेट, यानी प्रजनन दर इसे हम बोलते हैं। इसका मतलब जनसांख्यिकी तौर पर भिन्न नीतिगत चिंताओं के साथ यहाँ पर दो तरह के हमारे भारतीय हमें देखने को मिलेंगे। कौन कौन से दो तरह के भारतीय देखने को मिलेंगे? एक भारत हमारे पास ऐसा होगा प्रायद्वीपीय भारत जो जल्दी बूढ़ा होने लगेगा, बुजुर्गों और उनकी आवश्यकताओं पर अधिक ध्यान दिया जाने लगेगा। यानी खास करके हमारे पास सामाजिक सुरक्षा की स्कीम इनके लिए ज़्यादा चलानी पड़ेगी। भाई जब लोग बूढ़े होंगे, लोगों को हॉस्पिटल की जरूरत पड़ेगी, पेंशन की जरूरत पड़ेगी, तो ये हमारे योगदान थोड़ी ना करेंगे राष्ट्र के निर्माण में, इन ये तो हमारे लिए एक तरह से बोझ टाइप हो जाएंगे। तो यही बताया गया है, यानी इनके लिए सामाजिक सुरक्षा का व्यवस्था करना पड़ेगी, सामाजिक सुरक्षा की व्यवस्था इनके लिए करनी पड़ेगी। वहीं युवा भारत जिन्हें शिक्षा, कौशल और रोजगार के मौके उपलब्ध कराने पर होगा, यानी ये लोग हमारे पास क्या है, एक डब्ल्यू ए ग्रुप वाले हैं, यानी कार्यशील जनसंख्या वाले हैं। अगर इन पर हम इन्वेस्टमेंट जो करते हैं तो वास्तव में ये लोग एक अच्छे खासे ह्यूमन रिसोर्स में तब्दील हो जाएंगे। तो ये चीज़ हमें यहाँ पर देखने को मिलेगी, ठीक है। भारत के लिए जनसांख्यिकीय लाभांश 2020 की शुरुआत में उच्चतम स्तर तक, यानी कि यहाँ बताया गया है कि जो भारत के लिए जनसांख्यिकीय लाभांश की अगर बात करें तो 2020 तक उच्चतम स्तर पर प्रायद्वीपीय भारत जो है हमारे 2020 के उच्चतम स्तर पर पहुंच जाएगा। यानी हमारे यहाँ जो प्रायद्वीपीय भारत के राज्य हैं तो यहाँ पर अभी युवा जनसंख्या होना स्टार्ट हो गई है, यानी यहाँ पर जो वर्किंग एज वाले पर्सन हैं प्रायद्वीपीय भारत में वो काम करने लग गए हैं। जबकि हमारे जो आंतरिक प्रदेश हैं यहाँ पर, यानी हम यूपी, बिहार, एमपी, राजस्थान, तो यहाँ पर जो आपके जो पर्सनस हैं वो 2040 के आसपास कहीं ना कहीं ज़्यादा युवा होंगे। यानी आप समझ सकते हैं जब 2040 के करीब जो प्रायद्वीपीय भारत के लोग रिटायर होने स्टार्ट हो जाएंगे तब हमारे यहाँ लोग काम करने वाले स्टार्ट हो जाएंगे। यानी यूपी बिहार को बहुत ज़्यादा अच्छा यहाँ पर इसका जो है डेमोग्राफिक डिविडेंड मिलेगा, लाभांश मिलेगा। आउटलायर का मतलब क्या है? आउटलायर का मतलब होता है केंद्र बिंदु से दूर कुछ राज्य। केंद्र बिंदु का मतलब क्या है कि जो इनके लिए टारगेट सेट किया गया है उस टारगेट से काफ़ी दूर होने वाले राज्यों को हम आउटलायर कहते हैं।
तो कुल मिलाकर प्रोत्साहन देने वाला ढांचा कुछ रुचिकर आउटलायर बनाएगा, जिनका क्षेत्र पर और वहाँ पर रहने वाले लोगों पर अपना खुद का प्रभाव पड़ेगा। जैसे बताया गया है, बिहार, जम्मू और कश्मीर, हरियाणा और महाराष्ट्र सकारात्मक आउटलायर हैं। यहाँ पर हम देख रहे हैं, यहाँ पर गवर्नमेंट ने जो प्रयास किए हैं उन प्रयासों के फलस्वरूप यहाँ पर सकारात्मक चीज़ें हमें देखने को मिली हैं। इनमें आने वाले वर्षों में अत्यधिक जनसांख्यिकी लाभांश की उम्मीद कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आप देख रहे होंगे इन राज्यों में सरकार की जो पहलें हुई हैं स्वास्थ्य को लेकर, शिक्षा को लेकर, उनसे क्या हो रहा है, यहाँ पर भी यहाँ पे डेमोग्राफिक डिविडेंड तैयार हो रहा है और आने वाले समय में ये भी हमारे लिए एक पॉजिटिव एस्पेक्ट के रूप में एक भूमिका निभाएंगे। वहीं दूसरी ओर केरल, एमपी, छत्तीसगढ़ और पश्चिम बंगाल नकारात्मक आउटलायर हैं, यानी कि यहाँ पर जो डेमोग्राफिक रूप से इनके लिए टारगेट सेट किया गया था उस टारगेट को पूरा करने में ये असमर्थ रहे हैं। तो उनका भावी लाभांश उनकी आय के स्तर से अपेक्षाकृत कम है, यानी उनका जो भी लाभांश है उन्हें, यानी डेमोग्राफिक लाभांश है, जो भी उनका आय का स्तर उससे काफ़ी कम है, जबकि यहाँ पर इनकी स्थिति क्या है, इनको ज़्यादा लाभांश देखने को मिलेगा। अब देखिए अगली आपकी जो हेडिंग है ये है दोहरी बैलेंस शीट का संकट, ट्विन बैलेंस शीट। पहले तो हम इसे एक सिंपल भाषा में समझ लेते हैं कि ट्विन बैलेंस शीट होती क्या है, दोहरी बैलेंस शीट का मतलब क्या है। देखिए आपने देखा होगा, आ, मैंने आपको बैंक वाला एग्जाम्पल भी दिया था कि बैंक में जो सीआरआर है कैसे रखा जाता है, सीआरआर कैश रिजर्व रेशियो जो है एसएलआर, ठीक है। तो ये सीआरआर एसएलआर के बारे में हम पढ़ चुके हैं। उस समय हमने एक एग्जाम्पल भी आपको दिया होगा हंड्रेड वाला, कि सौ रुपये जो है बैंक के पास हैं, आपने जमा किए और मान लीजिए बैंक में बैंक ने उसमें से अस्सी रुपये किसी को कर्ज दे दिया, तो अब यहाँ पर बैंक के पास कितना बन गया, एक सौ अस्सी रुपया हो गया बैंक का प्रॉफिट का, बैंक का जो कैपिटल हो गया एक सौ अस्सी रुपया हो गया। तो इस तरह से बैंक का मैकेनिज्म हमने बताया था आपको, यानी आपने उस चैप्टर को पढ़ा होगा तो आपको बताया था, मैंने पूरा मैकेनिज्म बताया था। दोहरी बैलेंस शीट में क्या होता है, देखिए ये जो आप देख रहे हैं, एक तो बैंक जो होती है अपना कहीं ना कहीं किसी को कर्ज देकर क्या करती है, अपना कैपिटल में बढ़ोतरी करती है, अपना जो कैपिटल है भविष्य के कैपिटल में बढ़ोतरी करती है। भाई बैंक यही तो आशा कर रही है कि आज आने वाले पाँच साल बाद ये पैसा हमें भी, ये भी पैसा हमें प्राप्त हो जाएगा, तुम्हारे कैपिटल में और ज़्यादा वृद्धि वृद्धि हो जाएगी, बैंक यही तो मान के चल रही है। लेकिन अब होता नहीं है। ये जो चीज़ें होती हैं ये मेंशन एक बैलेंस शीट पर होती हैं, यानी एक बैलेंस शीट पर बैंक जो है यहाँ पर क्या करता है, अपने वृद्धि के रूप में, लाभ के रूप में इनको लेकर चलता है कि भाई हमारा पूंजी कैपिटल अब बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। अब क्योंकि एनपीए जब बढ़ने लगता है तो क्या होता है, बैंक को एक घाटे वाली बैलेंस शीट भी तैयार करनी पड़ती है, एनपीए वाली बैलेंस शीट भी तैयार करनी पड़ती है, और जहां पर बैंकों को दिखाना पड़ता है ये चीज़ें हमारी परिसंपत्तियां मारी गई, ये ये लोन हमारे बैड डेप्ट बन गए। तो ये जो दोहरी बैलेंस शीट समस्या बोली जाती है, यानी एक और तो यहाँ पर बैंक अपना भविष्य की पूंजी कैपिटल तैयार कर रही है, इसमें दिखा रही है कि भविष्य में हमारे पास इतना पैसा होगा, दूसरी ओर बैंक एक और बैलेंस शीट तैयार कर रही है जहाँ पर दिखा रही है कि ये पैसा हमारा डूब चुका है। तो ये जो दोनों अकाउंट बैंक को हैंडल करने पड़ रहे हैं, दोनों बैलेंस शीट हैंडल करनी पड़ रही है, तो इनको ट्विन बैलेंस शीट समस्या के नाम से जानते हैं, ट्विन बैलेंस शीट के नाम से, ट्विन बैलेंस शीट क्राइसिस के नाम से इनको जाना जाता है। I hope आपको समझ में आ गया होगा।
तो यहाँ पर ट्विन बैलेंस शीट का भी मतलब वही है, ट्विन बैलेंस शीट में भी वही सारे कॉन्सेप्ट हैं जो एनपीए वाले हैं। खास करके ट्विन बैलेंस शीट वाली समस्या जो है वो एनपीए के उपरांत ही क्रिएट होती है। तो यहाँ पर जो कदम एनपीए को खत्म करने के लिए उठाए जाएंगे वही कदम यहाँ पर भी उठाए जाएंगे, कोई ज़्यादा अंतर नहीं है। समझ रहे हैं आप? यानी अगर एनपीए खत्म हो जाएगा तो ट्विन बैलेंस शीट वाली समस्या भी खत्म हो जाएगी। एक लाइन में समझने वाली बात यहाँ पर ये है। तो हालांकि मैं यहाँ पर इसको कुछ कोर कोर इसकी बातें वो कवर कर देता हूँ, बाद बाकी कॉन्सेप्ट पूरा वही है, कुछ नया कॉन्सेप्ट यहाँ पर नहीं है। तो आरबीआई द्वारा उठाए गए विभिन्न कदम संकट को सुलझाने में तकरीबन असफल रहे हैं। यानी आरबीआई ने जितनी भी अपनी योजनाएं, जितने भी यहाँ पर प्रपोजल दिए थे, जितने भी यहाँ पर कॉन्सेप्ट सुझाए थे, वो इतने ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाए हैं। आधारभूत ढांचे से लेकर स्टील और रियल एस्टेट तक फैली हुई ये कॉर्पोरेट इकाइयाँ बैंकों के एनपीए की बड़ी वजह हैं। ये बात बिल्कुल सही है। खास करके जो आधारभूत संरचना है, बुनियादी संरचना है, वहाँ पर सबसे ज़्यादा बैंकों का पैसा जो है फंसा हुआ है और यही लोग पैसा चुकाने में कह सकते हैं आनाकानी कर रहे हैं। 2007 के वैश्विक वित्तीय मंदी यानी कि ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस जिसे हम बोलते हैं, वैश्विक वित्तीय मंदी जीएफसी, इसके बाद भारत दोहरी balance sheet, twin balance sheet की समस्या की जकड़ से मुक्त होने की कोशिश कर रहा है। यानी कि यानी कि 2008 का जो क्राइसिस रहा था, सात के बाद आपका जीएफसी स्टार्ट हो गया था, भारत पर तब मनमोहन सरकार थी भारत में, और हम वो समस्या से जो सब प्राइम संकट था उससे हम हम बच गए थे, हमारी इकोनॉमी को मनमोहन जी बचा ले गए थे। लेकिन फिर भी भारत क्या है उस समय से कोशिश ये कर रहा है कि कैसे भी करके जो बैंकों की ट्विन बैलेंस शीट है इसको खत्म किया जाए, यानी कि जो एनपीए वाला मामला है खत्म किया जाए, और लगातार प्रयास कर रहा है। तो बताया गया है कि ट्विन बैलेंस शीट है वो कैसे तैयार हो रही है। पीएसपी के ऊंचे एनपीए जो हमने आपको बात रखी थी, जो आपके गवर्नमेंट बैंक्स हैं, पब्लिक सेक्टर के बैंक्स हैं, उनके बहुत ज़्यादा जो लोन है या कर्ज हैं वो नॉन परफॉर्मिंग असेट बन चुके हैं, यानी कि जो अब मिलने वाली परिसंपत्तियां नहीं हैं इस वजह से। इसके अलावा निजी कॉर्पोरेट क्षेत्र की ऊंची संकटग्रस्त बैलेंस शीट, खास करके निजी क्षेत्र को जो हमने पैसा प्रोवाइड करवाया है, निजी क्षेत्र में जो पैसा हमने इन्वेस्ट किया है, ये क्षेत्र भी घाटे का सामना कर रहा है। इस वजह से हमारे यहाँ ट्विन बैलेंस शीट वाला इफेक्ट देखने को मिल रहा है। समाधान क्या है, सॉल्यूशन क्या है? देखिए मैंने आपको पहले ही बताया था, सॉल्यूशन यहाँ पर वही है टीबीएस का जो सॉल्यूशन आपका एनपीए का है, क्योंकि ये एनपीए से ही ये क्रिएट होता है, यानी नॉन परफॉर्मिंग असेट से ही ये समस्या क्रिएट होती है। तो एनपीए के बारे में जो हमने बैड डेप्ट में वहाँ पे समाधान बताए थे आपको, वही समाधान यहाँ पर एप्लीकेबल होंगे, कोई नए समाधान इसके लिए नहीं है। तो टीबीएस ने अर्थव्यवस्था पर अपना नकारात्मक प्रभाव दिखाना शुरू कर दिया है। निजी कॉर्पोरेट क्षेत्र को अपने निवेश को नियंत्रित करना पड़ा है, जबकि बैंकों को अपने ऋण का आकार कम करना पड़ा है। ऑब्वियसली बात है, जब बैंक अपने ऋणों का आकार कम कर देंगे तो क्या होगा, हमारे यहाँ निवेश योग्य पूंजी की कमी हो जाएगी। भाई सही बात है, मान लीजिए एस बी आई है, अब एस बी आई ने सारा पैसा विजय माल्या को ही दे दिया हो और विजय माल्या पैसा लेके भाग गया, समझ रहे हैं आप। अब यहाँ पर छोटे उद्यमी जो उम्मीद लगाए बैठे हैं कि एस बी आई से हमें हमें लोन मिल जाएगा 2 लाख का, 4 लाख का, और हम अपना अपने उद्योग का विकास कर पाएंगे, अब उनको तो लोन मिल ही नहीं पाएगा। तो क्या होगा, कहीं ना कहीं हमारे जो निवेश अगर नहीं होगा तो निवेश नहीं हो पाएगा, तो हमारे यहाँ व्यापार का चक्र भी अवरुद्ध हो जाएगा, रोजगार भी हमारे यहाँ कम से कम सृजित हो पाएंगे। नहीं, बहुत लंबा इसका इफेक्ट देखने को मिलेगा हमारी पूरी अर्थव्यवस्था पर, पूरी जनता पर।
केंद्रीकृत सार्वजनिक क्षेत्र परिसंपत्ति पुनरुद्धार संस्था जो पारा है आपकी, इसके मुताबिक संस्था बड़े और सबसे मुश्किल मुद्दों का जिम्मा ले सकती है और ऋण को कम करने के लिए ठोस जो राजनीतिक फैसले हैं ये भी ले सकती है। देखिए पारा अपना काम कर रही है, फिर भी ये एनपीए वाली समस्या है ये इतनी ज़्यादा बनी हुई है, कम होने का नाम नहीं ले रही है। इसके पीछे बहुत सारी बुनियादी बातें हैं जिनके बारे में हमने स्पेसिफिक जो आपका चैप्टर था, बैंकिंग वाला चैप्टर था, बैंकिंग वाले चैप्टर में बहुत डिटेल में डिस्कस कर लिया है। अब तक टीबीएस को सुलझाने की औपचारिक रणनीति एक विकेंद्रीकृत दृष्टिकोण अपनाई जाती रही है, जिसके तहत बैंकों को ही पुनर्निर्माण के फैसलों की जिम्मेदारी दी गई थी। यानी कहने का मतलब क्या था, जो टीबीएस सुलझाने की जो रणनीति अपनाई गई थी वो बैंकों को ही पकड़ा दी गई थी कि बैंक ही तय करें किस तरह से वो लोन वसूल करेंगे। तो भाई बैंक कैसे करेंगे लोन वसूल? बैंकों ने अपने अपने स्तर के तरीके सुझाए, अपनाए, लेकिन सक्सेसफुल नहीं हुए, समस्या बनी रही। तो यहाँ पर इस वजह से बैंक जो है आपने देखो देखा होगा शोधन अक्षमता दिवालियापन संहिता वाला कानून लाना पड़ा, जिससे क्या हुआ, बैंकों को अपना लोन वसूल करने में थोड़ी आसानी हो पाई। इसके अलावा आरबीआई के द्वारा इस तरह की कई योजनाएं भी लाई गई, लेकिन मौजूदा हालात इसकी प्रभावशीलता भ्रमित करने वाली साबित हुई। आरबीआई की जो भी योजनाएं लाई हुई लाई गई वो इतनी ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाई। हालांकि गवर्नमेंट लगातार प्रयासरत है जो बैड डेप्ट वाला कॉन्सेप्ट है या एनपीए वाला कॉन्सेप्ट है इसको ख़त्म किया जाए, क्योंकि एनपीए जितना कम होगा उतना ही बैंक सक्रिय रूप से आपके जो जो भी हम बोल सकते हैं जनता को लोन दे पाएगी। और जब एनपीए लगातार बढ़ता जाएगा तो जनता को मिलने वाला लाभांश है वो भी कम होता जाएगा और एक स्थिति ये भी बन सकती है कि बैंक दिवालिया भी हो जाए। तो इसी के साथ हमने यहाँ पर इसका जो है चैप्टर नंबर 21 का पार्ट वन कवर कर लिया है। आई होप आपको पार्ट वन समझ में आया होगा। देखिए आप लोग बिल्कुल भी परेशान ना हो, बिल्कुल अधीर ना हो कि सर अब क्या होगा क्या नहीं करेंगे आप। देखिए जब मैं लगातार आपको लेक्चर दे रहा हूँ तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैंने नए साल के लिए आपके लिए पूरा प्लान कर रखा है किस तरह से अब आगे चलना है हमें, किस तरह से हमें क्या क्या करना है। तो एकदम आप लोग हड़बड़ा मत जाइए। और हाँ, मैं आपसे बार बार वही बात रिक्वेस्ट करता हूँ, देखिए मेरी इतनी बड़ी टीम नहीं है जितना आप सोच के चलते हैं कि भाई दस लोगों की टीम होगी, पंद्रह की नहीं, इतनी बड़ी टीम नहीं है मेरी, दो तीन लोगों की टीम है, वो दो तीन लोग ही काफ़ी हैं। तो दो तीन लोगों के हिसाब से आप अपेक्षाएं जो लगाते जा रहे हैं कि सर माजिद हुसैन करवा दीजिए, पर्यावरण करवा दीजिए, स्पेक्ट्रम करवा दीजिए, देखिए एक साथ हम इतना सारा कंटेंट नहीं चला सकते हैं, हमें एक बैलेंस बना के चलना पड़ता है। आप समझ ही रहे होंगे इकोनॉमी जैसी किताब आप पूरे यूट्यूब पर सर्च करके देख लीजिए, हिंदी माध्यम का एक सिंगल लेक्चर नहीं है आपको, एक समझने वाली बात यह है। अब तक आपके अंग्रेजी माध्यम में भी केवल दो या तीन चैनलों ने ही पढ़ाया है और वो भी पूरा नहीं पढ़ाया है, वो भी इकोनॉमी जो है पूरी खत्म करवाई नहीं है। तो ये एक जटिल किताब थी, मैंने कंप्लीट करवाई है। वास्तव में खुद से अभ्यर्थी इसको पूरा करने का जिम्मा नहीं उठाते हैं, कभी पूरा खुद से नहीं कर पाते हैं, वो किताब हमने कंप्लीट करवा दी। तो आप लोग अपना विश्वास बनाए रखिए, भरोसा बनाए रखिए। आने वाले समय में हम आपको जो है जल्दी से जल्दी बताएंगे कि हमारी आगे की रणनीति क्या होगी। तो आप लोग बिल्कुल परेशान ना हो, अपना अध्ययन लगातार जारी रखें। जो भी डाउट वगैरह है वो कमेंट में आकर हमें बताएं। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।